नमस्कार दोस्तों, StudyIQ में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर महिपाल सिंह राठौड़ और आज इस वीडियो में मैं आपके साथ चर्चा करूंगा Pakistan देश के इतिहास के बारे में। ये वीडियो Pakistan की हिस्ट्री को राइट फ्रॉम द बिगिनिंग कि Pakistan देश का कॉन्सेप्ट कहां से आया, वहां से लेकर लेटेस्ट 2018-19 तक का मैं पूरा हिस्ट्री कवर करूंगा। ऑब्वियसली हर इवेंट को हम बहुत डिटेल में नहीं जान सकते, लेकिन मेरी कोशिश यहां पे ये रहेगी कि विद इन 90 टू 100 मिनट्स मैं इस पूरे टॉपिक को कॉम्प्रिहेंसिवली इस तरह से कवर करूं कि Pakistan history की पूरी नॉलेज आप लोगों को मिल सके। अब इससे पहले कि आप लोगों में से कुछ लोग रबर स्टैंप लेकर मुझे एंटी नेशनल कहने के लिए दौड़ पड़े, तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि देखो, Pakistan की हिस्ट्री भी पढ़ लेनी चाहिए। भारत की हिस्ट्री तो मैं आपको ऑलरेडी पढ़ा चुका हूं, पोस्ट इंडिपेंडेंस हिस्ट्री की डिटेल्ड सीरीज मैंने बनाई थी, मॉडर्न इंडिया के भी कई टॉपिक्स आपको StudyIQ पर मिल जाएंगे, लेकिन हमें हमारे पड़ोसी देशों के बारे में भी जानकारी होनी चाहिए। गॉडफादर किताब की एक लाइन है, मूवी में भी ये लाइन थी, keep your friends and your enemies closer. तो जिसके साथ आप दोस्ती करना चाहते हो प्लस दुश्मनी भी रखना चाहते हो, दोनों के बारे में आपको डिटेल जानकारी होनी चाहिए। तो अब आपका जो भी नजरिया है, जिस भी नजरिए से आप देखते हैं Pakistan को, ये मत भूलिए कि वहां का भी इतिहास, वहां की देश की जानकारी आपको होनी चाहिए कि political history क्या रही है Pakistan की। तो ये एक तरह से एक वीडियो Pakistan की political history को, टाइमलाइन को एक्सप्लेन करता हुआ मैंने यहाँ पर बनाया है। अगर आप मुझसे सोशल मीडिया पर कनेक्ट करना चाहते हैं तो मुझे ट्विटर, फेसबुक या इंस्टाग्राम पर महिपाल राठौड़ हैंडल पर फॉलो कर सकते हैं और मेरे सभी लेक्चर्स के PDF including the PDF of this lecture will be available on my Telegram channel Mahipal Rathore. आपको सर्च करना है टेलीग्राम ऐप पर और इस चैनल को ज्वाइन करना है, जहां पर 1,40,000 से भी ज्यादा लोग ऑलरेडी मुझसे जुड़े हुए हैं। अगर आप UPSC सिविल सर्विसेज के aspirant हैं और आप मेरे द्वारा बनाए गए हिस्ट्री लेक्चर्स को देखना चाहते हैं, पूरी हिस्ट्री मेरे द्वारा पढ़ना चाहते हैं, तो आप StudyIQ के स्मार्ट कोर्स को अवेल कर सकते हैं। इसमें StudyIQ की अन्य फैकल्टीज के द्वारा वेरियस सब्जेक्ट्स को कवर किया गया है और ये एक कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स है जो हमने प्रिपेयर किया है keeping in mind the requirements of the syllabus. तो यहाँ पर आपको हजार से भी ज़्यादा वीडियोस देखने को मिलेंगे और कई सारे क्विज प्लस और भी फीचर्स हैं जो आपको हमारी ऐप पर अवेल करने हैं। तो ये कोर्स मोबाइल फ़ोन पर यानी मोबाइल ऐप पर भी अवेलेबल होगा और वेबसाइट पर यानी कंप्यूटर या पीसी पर भी आप देख सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए विजिट कीजिए StudyIQ.com। तो ये है Pakistan का मैप। Pakistan ब्रीफली चार बड़े प्रोविंसेस में डिवाइडेड है। ये आज का Pakistan है, जब देश आज़ाद हुआ था उस समय ऐसा Pakistan का नक्शा नहीं था। कैसा नक्शा था आपको आने वाले कुछ समय में पता चल जाएगा। तो मेनली Pakistan में चार बड़े प्रोविंसेस हैं, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान और सिंध। उसके अलावा कुछ फेडरली एडमिनिस्ट्रेड टेरिटरीज हैं जो नॉर्दर्न खैबर पख्तूनख्वा में है, अफगानिस्तान वाले बॉर्डर के निकट। उसके अलावा इस्लामाबाद की जो कैपिटल टेरिटरी है वो भी केंद्र सरकार द्वारा यानी फेडरली एडमिनिस्टर करी जाती है। और जो जम्मू कश्मीर का Pakistan ऑक्यूपाइड वाला हिस्सा है वहां पर गिलगिट बल्तिस्तान और सो कॉल्ड आज़ाद कश्मीर दोनों एक इंडिपेंडेंट ऑटोनॉमस रीजन की तरह गवर्न किए जाते हैं। हालांकि उसके स्टेटस में कुछ चेंज हुआ है, उसके बारे में आपको डिटेल जानकारी चाहिए तो मैंने उस पर एक सेपरेट वीडियो बनाया था, उसे आप देख सकते हैं।
ये Pakistan का जियोग्राफिकल मैप है, फिजिकल मैप है। तो आप देख सकते हैं Pakistan का जो ये पंजाब वाला एरिया है दैट इज मोस्टली प्लेन्स। यहाँ पर वो पांच नदियां बहती है पंजाब की, काफ़ी फर्टाइल एरिया है ये। साथ ही साथ सिंध में भी जो इंडस नदी की जो आसपास का क्षेत्र है वो भी काफ़ी फर्टाइल है। लेकिन जो नॉर्दर्न एरियाज हैं दे आर माउंटेनियस, तो ये उत्तरी पहाड़ी क्षेत्र हैं और यहाँ बलूचिस्तान के अंदर डेजर्ट प्लस माउंटेन्स दोनों देखने को मिलते हैं। तो ये बलूचिस्तान जो है सबसे लीस्ट पॉपुलेटेड एरिया है Pakistan का। ज़्यादातर पॉपुलेशन पंजाब प्रांत में है, उसके बाद सिंध प्रांत में। Pakistan के कुछ बड़े सिटीज़ के नाम अगर मैं लूँ तो कैपिटल इस्लामाबाद, जो कि एक स्पेसिफिकली नया शहर बनाया गया था देश बनने के बाद में, पुराना शहर नहीं है। पेशावर काफ़ी पुराना शहर है। Lahore one of the largest cities, Karachi जो काफ़ी सालों तक कैपिटल रहा था Pakistan का। तो ये कुछ बड़े सिटीज़ हैं। क्वेटा कैपिटल है बलूचिस्तान का। Pakistan देश बनाया गया था ब्रिटिश इंडिया को दो हिस्सों में विभाजित करने के बाद, तो एक हिस्सा बना भारत, दूसरा बना Pakistan. Pakistan की डिमांड इस्लामिक नेशनलिस्ट्स करने लगे थे in the early part of twentieth century. बीसवीं सदी की शुरुआत से ही Pakistan की डिमांड आने लगी थी ऑल इंडिया मुस्लिम लीग और उसके नेताओं के द्वारा। लेकिन Pakistan के बनने में अगर सबसे इंपॉर्टेंट रोल किसी का रहा था तो वो था मोहम्मद अली जिन्ना का। He was one of the most senior leaders of Muslim League. और ऐसा कहा जाता है कि जिन्ना ने एक बार ये बात कही थी कि Pakistan को बनाया है मैंने, मेरे सेक्रेटरी ने और उसके टाइपराइटर ने, यानी कि और किसी नेता का इतना बड़ा रोल नहीं है। और ये खुद उन्हें भी रियलाइज हुआ था कि मेनली जिन्ना के एफर्ट्स और उनके जो भी political करियर था उसमें उन्होंने जो किया उसके कारण Pakistan देश बनाया गया। अब Pakistan बनाने के पीछे मोहम्मद अली जिन्ना और मुस्लिम लीग की फिलोसफी या थिंकिंग ये थी कि भारत में मुस्लिम्स को कभी भी जस्ट रिप्रेजेंटेशन नहीं मिलेगा, यानी उनके साथ कभी भी इंसाफ नहीं हो सकता अनटिल एंड अनलेस वो अपना अलग देश नहीं बना लेते। लेकिन Pakistan आज़ादी के बाद से ही अपने आप को पॉलिटिकली डिफाइन करने में काफ़ी स्ट्रगल्स देखता आया है। Pakistan एक बहुत ही कल्चरली और पॉलिटिकली डाइवर्स कंट्री है। I would say कि भारत जितना डाइवर्स नहीं है लेकिन कंपेरेबल है, वहां पर भी बहुत ज़्यादा political डाइवर्सिटी है। और अभी Pakistan एक political पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी है, लेकिन हमेशा ऐसा नहीं रहा है। बहुत लंबे समय काल बीच बीच में ऐसे रहे हैं जब Pakistan मिलिट्री डिक्टेटरशिप के अधीन था। बहुत बार मिलिट्री कू हुए हैं जब डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड सरकारों को मिलिट्री जनरल्स ने उखाड़ फेंका और सत्ता हथिया ली। और अभी Pakistan में ये ट्रेंड देखा गया है पिछले 20 सालों में कि वो नेता ज़्यादा पॉपुलर हो रहे हैं जो अपने आप को सुन्नी इस्लाम के साथ ज़्यादा अपने political फिलोसॉफी को अलाइन करते हैं और उन्हीं से उनकी पॉपुलैरिटी बढ़ रही है। और पिछले 20 सालों से ये भी ट्रेंड देखा जा रहा है कि Pakistan, स्पेशली नॉर्दर्न Pakistan में और जो फेडरली एडमिनिस्ट्रेड ट्राइबल एरियाज हैं वहां पर आतंकवाद भी बढ़ रहा है। और जो अफगानिस्तान वाला युद्ध हुआ, यूएस का जो अटैक था अफगानिस्तान पे 2001 के बाद, उसके बाद से अफगानिस्तान से निकलकर कई तालिबान के लोग इस एरिया में आकर रुकने लगे, रहने लगे और इसके कारण Islamic extremist groups northern Pakistan में बढ़ते जा रहे हैं।
टेररिज्म के अलावा Pakistan में कई एथनिक, रिलीजियस और सोशल कॉन्फ्लिक्ट्स भी समय समय पर देखने को मिलती हैं। इसका एक रीसेंट उदाहरण है जब सिंध प्रोविंस में लोगों ने प्रोटेस्ट किया, और इस तरह के जब प्रोटेस्ट होते हैं तो कई एरियाज केंद्र सरकार के पावर से या गवर्नमेंट अथॉरिटी से बाहर भी चले जाते हैं। ऐसा कई बार बलूचिस्तान में भी देखा गया है, फेडरली एडमिनिस्ट्रेटेड ट्राइबल एरियाज में भी देखा गया है कि वहां के कई एरियाज में सरकार का प्रेजेंस नेग्लिजिबल हो जाता है और रिलीजियस माइनॉरिटीज के खिलाफ भी लगातार Pakistan में वायलेंस होता रहा है। तो इस सब के पीछे की कहानी क्या है, यही मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा इस लेक्चर में। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहता हूं कि भारत का गणतंत्र दिवस आने वाला है और इसी रिपब्लिक डे के तहत StudyIQ ने एक सेल स्टार्ट करी है अपने कोर्सेज पर। तो आपको UPSC स्मार्ट कोर्स अभी एक्स्ट्रा टेन परसेंट डिस्काउंट पर अवेलेबल होगा अगर आप छब्बीस जनवरी तक इस कोर्स को परचेस करते हैं। आइए Pakistan की हिस्ट्री के बारे में हम जानते हैं। तो हम शुरुआत करेंगे 1857 के रिवोल्ट से। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के लगभग 30 साल बाद इंडियन नेशनल कांग्रेस का गठन किया गया। इस कांग्रेस में ज्यादातर मेंबर्स हिंदू थे और जो मुस्लिम मेंबर्स थे उन्हें ये चीज लगने लगी कि यहां पर हमारे political गोल्स अचीव नहीं हो सकते और जो मुस्लिम कम्युनिटी की डिमांड्स हैं उनको कांग्रेस फुलफिल नहीं कर सकती। इसीलिए 1906 में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना करी गई और आप कह सकते हैं कि एक तरह से यही स्टेपिंग स्टोन है Pakistan की हिस्ट्री का, 1906 से मुस्लिम लीग का फाउंडेशन। 1913 में मोहम्मद अली जिन्ना, जो कि बॉम्बे के एक बहुत बड़े लॉयर थे और कांग्रेस पॉलिटिशियन भी थे, कांग्रेस मेंबर भी थे, उन्होंने मुस्लिम लीग ज्वाइन करी और उस गांधी जी के साथ जो उनकी आइडियोलॉजी है वो मैच नहीं करती थी। हालांकि गांधी जी इस वक्त कांग्रेस में नहीं थे, ये 1913 की बात है, ये बाद का समय की मैं बात आपको बता रहा हूं। 1916 में लखनऊ पैक्ट होता है। उस समय मुस्लिम लीग और इंडियन नेशनल कांग्रेस दोनों ने अपना कॉमन एजेंडा तय किया और ये डिसाइड किया कि हम ब्रिटिशर्स के खिलाफ एक साथ लड़ेंगे और सेल्फ गवर्नमेंट की डिमांड करेंगे, डोमिनियन स्टेटस की डिमांड करेंगे, जैसे ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड या कनाडा में डिमांड हुई थी और मान भी ली गई थी। लेकिन 1930 आते आते जो मुस्लिम लीग है उसके कुछ लीडर्स ये कहने लगे थे कि हमें एक इंडिपेंडेंट इस्लामिक स्टेट चाहिए। अगर पर्टिकुलर एक इवेंट की हम बात करें तो 1930 में मोहम्मद इकबाल ने एक अपनी स्पीच में Pakistan एक या एक अलग देश की डिमांड करी थी। तब Pakistan वर्ड नहीं था, बस ये कहा गया था कि जो मुस्लिम्स हैं भारत के उनको इस कॉमन कंट्री में कभी भी जस्टिस नहीं मिलेगा। तो मोहम्मद इकबाल का यह आइडिया था कि जो चार नॉर्थ वेस्टर्न प्रोविंसेस हैं ब्रिटिश इंडिया के, सिंध, बलूचिस्तान, पंजाब और नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस, इनको जोड़कर एक इंडिपेंडेंट मुस्लिम स्टेट बना देना चाहिए। याद रखना इसमें कहीं पर भी आज का जो बांग्लादेश या ईस्ट Pakistan था उस वक्त का, उसके बारे में कोई जिक्र नहीं था। 1933 में चौधरी रहमत अली, जो कि एक लॉ स्टूडेंट थे कैम्ब्रिज इंग्लैंड में, उन्होंने ये Pakistan टर्म कॉइन किया।
तो इन्होंने एक पैम्फलेट छापा था नाउ और नेवर, और इसमें इन्होंने एक्रोनिम बनाया पंजाब, अफगानिया, कश्मीर, इंडस, सिंध और बलूचिस्तान से ये स्थान लेकर और Pakistan नाम लिख दिया। और अगर इसको उर्दू में हम वैसे प्रोनाउंस करें तो Pakistan यानी कि पवित्र धरती, लैंड ऑफ द प्योर, ये भी इसका मीनिंग हो जाता है। तो ये एक एक्रोनिम भी है और देखो दोनों चीजें ही हैं कि लैंड ऑफ द प्योर दोनों ही मतलब है। तो बहुत ही आई वुड से अच्छा शब्द बनाया गया था। It's a very clever word play that was done by Chaudhry Rahmat Ali. तो अब 1930s में कंटिन्यूसली Pakistan की डिमांड उठती रही समय समय पर, लेकिन 1940 में ऑफिशियली मुस्लिम लीग ने अपने लाहौर सेशन में Pakistan की डिमांड करी ब्रिटिश सरकार से। तो मोहम्मद अली जिन्ना ने अपनी फेमस टू नेशन थियरी सामने रखी कि इंडिया के मुस्लिम्स और हिंदूज दो अलग-अलग देश हैं, we are two separate nationalities, और इन्होंने कहा कि हमें अलग देश चाहिए और ये ऑफिशियल मुस्लिम लीग का रेजोल्यूशन पास कर दिया गया 1940 में। तो 1940 से लेकर 1947 के बीच में जिन्ना वॉज वेरी प्रोएक्टिव। इन्होंने हर जगह जाकर Pakistan के बारे में बात करी कि एक अलग देश होना चाहिए, कौन से एरियाज इसमें होने चाहिए, इसके बारे में भी बात करते थे। और 1947 आते आते एक अलग देश बनाने में इनको सक्सेस मिली। 1946 में जब कैबिनेट मिशन भारत आया था तो ये ऑलमोस्ट तय था कि आज़ादी तो मिली जाएगी, बस ये तय होना बाकी था कि आज़ादी किस तरह से मिलेगी। तो उस वक्त Pakistan एक अलग देश के रूप में नहीं दिया गया था, लेकिन जिन्ना कंटिन्यूसली ये डिमांड कर रहे थे कि टू नेशन थियरी के तहत इंडिपेंडेंट Pakistan दिया जाए। 1947 में जब माउंटबेटन प्लान अनाउंस किया गया उस समय ये तय हो गया कि दो देश बन जाएंगे, भारत को दो हिस्सों में बांटा जाएगा, इंडिया एंड Pakistan. तो इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट ने डिटेल में ये बात बताई कि किस तरह से देश का बंटवारा होगा, और उसके बाद जस्टिस रैडक्लिफ को बुलाया गया लाइन बनाने के लिए, डिवाइड करने के लिए इन दोनों देशों को। और इंडिया और Pakistan को फाइनली फ्रीडम मिलती है 15 अगस्त को, Pakistan 14 अगस्त मानता है। तो इस दिन के बाद से Pakistan एक अलग देश बन गया। लेकिन अब Pakistan में बंगाल प्रोविंस भी शामिल था, eastern part of Bengal province to be specific. तो वो जो चार ओरिजिनल डिमांड वाले प्रोविंसेस थे वो तो थे ही, प्लस बंगाल प्रोविंस भी यहाँ दे दिया गया Pakistan को। तो इस मैप में आप देख सकते हैं कि Pakistan जब देश बना था उसी समय इसका नक्शा काफी अजीब सा था। देश का ज्यादातर ज्योग्राफिक एरिया यहां पर था, which was at that time West Pakistan, और इसका ज्योग्राफिकली इतना बड़ा एरिया नहीं था, लेकिन ईस्ट Pakistan या फिर उस समय का ईस्ट बंगाल आबादी के अनुसार ज्यादा बड़ा था। तो इस एरिया में ज्यादा लोग रहते थे और इस पूरे एरिया में कम लोग रहते थे। लेकिन जो ओरिजिनल Pakistan का आइडिया था वो केवल यही वाला था। ओरिजिनली लोगों को यही देश चाहिए था, लेकिन मिला ये भी था। और कश्मीर 1947 में डिस्प्यूटेड था, कश्मीर को लेकर एक लड़ाई भी हुई 1947 और 48 में भारत और Pakistan के बीच में। तो अब ये जो दो टेरिटरीज हैं Pakistan की, ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम पोज कर रहे थे कि आप इन दोनों देशों को फिजिकली इंफ्रास्ट्रक्चर से कैसे जोड़ेंगे? भारत को, भारत से जिन्ना ने डिमांड भी करी थी कि एक हाईवे बनाने की हमें जगह दो जिससे Pakistan से डायरेक्ट यहाँ ईस्ट Pakistan हम जा सकें, लेकिन भारत ने इस डिमांड को सिरे से खारिज कर दिया, बोले ऐसा थोड़ा ना हम हाईवे दे देंगे हमारे देश के बीच में। तो 1600 किलोमीटर का डिस्टेंस ये बहुत ही क्रूशियल था, और ना केवल ये फिजिकल डिस्टेंस है बल्कि भाषा, कल्चर, हर तरह से ये दोनों एरियाज ज्योग्राफिकली पूरे डिफरेंट थे। बस एक कॉमन लिंक था कि दोनों में मुस्लिम पॉपुलेशन मेजॉरिटी में थी। पार्टीशन के समय लाखों लोग एक से दूसरे देश गए, दोनों साइड मूवमेंट हुआ और इसमें हजारों लाखों लोग मारे गए। ऑफिशियल आंकड़ा 4 लाख लोगों के मारे जाने का है, अनऑफिशियल आंकड़े 20-30 लाख तक जाते हैं कि इतने लोग मारे गए थे पार्टीशन के दौरान। इस बंटवारे में भारत और Pakistan में जो दो बड़े प्रोविंसेस थे उनको भी बांटा गया। तो पंजाब जो कि एक बहुत बड़ा प्रोविंस था ब्रिटिश इंडिया का, उसको दो हिस्सों में बांट दिया गया। तो भारत के हिस्से में जो पंजाब था वो काफ़ी कम था एरिया में, Pakistan के हिस्से में जो पंजाब आया that was larger. ये बहावलपुर स्टेट है, ये भी अब इसमें जोड़ दिया गया। भारत का जो ये पंजाब है आज इसमें से हरियाणा और पंजाब और हिमाचल के भी कई एरियाज अलग करे जा चुके हैं। तो यहाँ पर पॉपुलेशन भी ज़्यादा थी, एरिया भी ज़्यादा था और भारत वाले हिस्से में पॉपुलेशन और एरिया दोनों कम थे। बंगाल में क्या था, ईस्ट बंगाल में जो सबसे फर्टाइल एरियाज थे, जूट प्रोड्यूसिंग एरियाज, वो थे यहाँ पर, और भारत के हिस्से में आया था वेस्ट बंगाल। तो यहाँ पर ज़्यादातर फैक्ट्रीज थी और मैन्युफैक्चरिंग हब्स थे। और इसके अलावा सिलहट जो है, यहाँ पर भी एक वोट हुआ था और Sylhet decided to join Pakistan. अब नए नवेले Pakistan के सामने क्या चैलेंजेस थे? Pakistan के सामने सबसे बड़ा चैलेंज ये था कि उसके पास कोई बहुत ज़्यादा डेवलप्ड एरियाज नहीं थे। सिंध, बलूचिस्तान और नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस जो कंप्लीटली Pakistan को मिले थे, ये कोई बहुत डेवलप्ड एरियाज नहीं थे। यहाँ पर बहुत ज़्यादा इंडस्ट्री या एग्रीकल्चर इतना अच्छा नहीं था जितना बंगाल या पंजाब में था। लेकिन ये दोनों तो आधे आधे मिले थे, पंजाब आधा, बंगाल भी आधा। बंगाल के हिस्से में एक और प्रॉब्लम थी, जो Pakistan को बंगाल का एरिया मिला था वो मोस्टली रूरल एरिया था, जूट प्रोड्यूसिंग एरिया था, लेकिन जो सारी जूट मिल्स थी वो भारत वाले वेस्ट बंगाल में चली गई थी। तो यहाँ पर रॉ मटेरियल प्रोड्यूस हो रहा है लेकिन कोई इंडस्ट्री नहीं है, और भारत के साथ उल्टा था, इंडस्ट्री थी लेकिन रॉ मटेरियल के सोर्सेज सारे चले गए थे Pakistan में। तो दोनों देशों को प्रॉब्लम हुई थी, लेकिन उस वक्त ये Pakistan के सामने ज्यादा बड़ी प्रॉब्लम थी कि अपनी इंडस्ट्री को किस तरह से डेवलप किया जाए। Pakistan के सामने अगली समस्या आई कश्मीर क्राइसिस की। आज़ादी के दो महीने बाद ही भारत के साथ युद्ध शुरू हो जाता है on the issue of Kashmir. Jammu Kashmir princely state Pakistan चाहता था कि हमारे को ज्वाइन करे, वहां पर मुस्लिम मेजोरिटी पॉपुलेशन थी। भारत चाहता था कि हमें ज्वाइन करे। Maharaja of Kashmir decided to join India. Pakistan और भारत में 47-48 में इसको लेकर एक युद्ध भी होता है और ये जो कश्मीर समस्या है आज भी कंटिन्यूअस चल रही है। अब ये प्रॉब्लम एग्जैक्टली क्या है इस पर मैंने एक अलग से वीडियो बनाया है, आप चाहें तो उसे भी देख सकते हैं।
तो ये जो कश्मीर का जो प्रॉब्लम है, इसके कारण भारत Pakistan के रिश्ते हमेशा से खराब रहे हैं। मतलब आप देखिए कि भारत Pakistan के बीच में बहुत कुछ अच्छा हो सकता था अगर कश्मीर क्राइसिस नहीं होता। Just remove the Kashmir crisis and then look at the relations of India and Pakistan. तो कई सारा कम्युनल ब्लडशेड हुआ है, कई युद्ध हुए हैं और दोनों देश आज भी एक दूसरे को अपने दुश्मन की तरह मानते हैं, mainly because of the Kashmir issue. सबसे बड़ा इशू कश्मीर ही है भारत और Pakistan के बीच में। अब मैं Pakistan की political history के बारे में आपको बताऊंगा। तो Pakistan के जो शुरुआती 8-9 साल थे, उस समय Pakistan एक रिपब्लिक नहीं था। तो Pakistan में गवर्नर जनरल का पद हुआ करता था और जो हेड ऑफ स्टेट था वो कौन था? British monarch. जी हाँ, हमने तो 1950 में कॉन्स्टिट्यूशन अपना अपना लिया था, लेकिन Pakistan को कॉन्स्टिट्यूशन बनाने में बहुत समय लगा था, 12-13 साल लग गए थे कॉन्स्टिट्यूशन बनाने में। तो 1956 तक तो Pakistan में head of state was British monarch. तो पहले जॉर्ज the sixth और उसके बाद एलिजाबेथ सेकेंड। तो ये चार गवर्नर जनरल जो थे शुरुआत के समय में, इनका टाइम पीरियड अभी हम डिस्कस करेंगे। पहले मोहम्मद अली जिन्ना, उसके बाद ख्वाजा नजीमुद्दीन, फिर गुलाम मोहम्मद और इस्कंदर मिर्जा। तो ये जो नया रिपब्लिक बना था, ये टेक्निकली रिपब्लिक था नहीं, बाद में 1956 में जाकर इसका नाम इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ Pakistan कर दिया गया, जब प्रेसिडेंट की पोस्ट बनाई गई और गवर्नर जनरल का पद हटा दिया। तो Pakistan के सामने एक और बड़ा चैलेंज क्या आया कि जो Pakistan के जनक थे मोहम्मद अली जिन्ना, कायदे आजम, उनकी सितंबर 1948 में डेथ हो जाती है। भारत में महात्मा गांधी की हत्या कर दी गई 1948 में, और उधर Pakistan लॉस्ट मोहम्मद अली जिन्ना। तो दोनों ही देशों के जो सबसे टॉलेस्ट लीडर्स थे वो दोनों चले गए थे। अब मुस्लिम लीग में जिन्ना के बाद कोई बड़ा political फिगर नहीं था, तो एक बहुत बड़ा political वैक्यूम आ गया Pakistan में। भारत में ये स्थिति नहीं थी क्योंकि भारत के अंदर जवाहरलाल नेहरू, सरदार वल्लभ भाई पटेल जैसे काफी सीनियर लीडर्स थे जो महात्मा गांधी के साथ या फिर उनसे भी पहले से आजादी के आंदोलन से जुड़े हुए थे, and they took up the mantle very well. लेकिन Pakistan के साथ ऐसी सिचुएशन नहीं थी। तो जिन्ना की मृत्यु के बाद ख्वाजा नजीमुद्दीन जो ईस्ट बंगाल के चीफ मिनिस्टर थे, उन्हें बनाया गया गवर्नर जनरल। तो political लीडर्स को ये लगा कि नजीमुद्दीन जो है वो काफी सरल व्यक्ति हैं, सिंपल से आदमी हैं, जैसा उन्हें बोलेंगे वैसा कर लेंगे, पार्लियामेंट के प्रोसेस में ज्यादा इंटरफेयर नहीं करेंगे और प्राइम मिनिस्टर और पार्लियामेंट अपना काम करती रहेगी। पार्लियामेंट उस वक्त बनी नहीं थी, जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी उसी की मैं मेनली बात कर रहा हूं। तो ये जो पूरा प्रोसेस है इसमें गवर्नर जनरल होना तो चाहिए था वहां पर इंचार्ज, लेकिन उसके पास बहुत ज्यादा पावर ना रहे, ये सारे लीडर्स सोच रहे थे। प्राइम मिनिस्टर बनाया गया लियाकत अली खान को। लियाकत अली खान वैसे काफी सीनियर political लीडर थे, बट मोहम्मद अली जिन्ना जितना स्टैचर उनके पास नहीं था, उतने बड़े नेता ये नहीं थे। एक और प्रॉब्लम थी कि ये एक खुद रिफ्यूजी थे, उन्हें मुहाजिर कहा जाता था Pakistan में, आज भी कहा जाता है उन लोगों को जो इंडिया से माइग्रेट कर कर Pakistan गए।
तो इनके सामने सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये आई कि जो लोकल लीडर्स थे, प्रोविंशियल लीडर्स, वो इनके, इनकी बात नहीं मानते थे, इतना कंट्रोल इनका नहीं था उन प्रोविंशियल लीडर्स पे। लियाकत अली खान का टारगेट था कि देश को जल्द से जल्द एक नया संविधान दिया जाए, कॉन्स्टिट्यूशन दिया जाए। याद रखिए 1949 के एंड तक इंडिया अपना कॉन्स्टिट्यूशन बना चुका था। Pakistan में कंट्रोवर्सी चल रही थी कि किसके पास ज्यादा पावर हो, राज्य यानी प्रोविंसेस के पास या फिर सेंटर के पास। एक और प्रॉब्लम थी, ईस्ट बंगाल के साथ क्या किया जाए। ईस्ट बंगाल में ओवरऑल Pakistan की मेजॉरिटी ऑफ द पॉपुलेशन रहती थी, यानी कि ईस्ट और वेस्ट को मिला दो तो ईस्ट की आबादी 55% थी, जबकि ज्योग्राफिक एरिया काफी कम था। लेकिन Pakistan देश बनाया गया था ना जब, तो उसका पूरा आइडिया ही यही था कि Punjab, north west frontier provinces, Sindh, इनको मिलाकर Pakistan बनाया जाए। जो वेस्ट Pakistan में लोग रहते थे उस वक्त, उनके दिमाग में ईस्ट Pakistan के लोगों के साथ इतना कनेक्शन नहीं था। ऑब्वियसली ज्योग्राफी है, लैंग्वेज, कल्चर, इतना सारा बैरियर था, तो इतना कनेक्शन नहीं था। लेकिन मेजॉरिटी पॉपुलेशन कहाँ थी? ईस्ट Pakistan में। तो Pakistan में जो डोमिनेंस था वो था पंजाब के नेताओं का। जो पंजाब प्रोविंस के नेता हैं वो मोस्टली डोमिनेट कर रहे थे गवर्नमेंट में, ब्यूरोक्रेसी में, सभी जगह, लेकिन आबादी यहाँ पर ज़्यादा थी। तो अगर आप प्रोविंसेस को ज़्यादा पावर देंगे तो फिर ईस्ट Pakistan को काफ़ी पावर मिल जाएगी। तो जो पंजाबीज थे उन्होंने ये कहा कि ईस्ट बंगाल को हम ज़्यादा पावर नहीं दे सकते हैं। रीज़न कि वहां पर हिंदूज की भी एक सब्सटैंशियल पॉपुलेशन है, यानी कि ईस्ट बंगाल में यहाँ पर हिंदू आबादी भी है, काफ़ी साइजेबल परसेंटेज है, और इनकी लॉयल्टी Pakistan के प्रति थोड़ी सी क्वेश्चनेबल है। तो इसीलिए ये बहाना करके ईस्ट बंगाल को रिप्रेजेंटेशन नहीं दिया गया। ईस्ट बंगाल को कट डाउन करने की कोशिश करी गई, यानी कि उसको कायदे से 55% पॉपुलेशन के अनुसार 55% रिप्रेजेंटेशन मिलना चाहिए था, जो भी पार्लियामेंट है या कहीं पर भी, लेकिन इतना रिप्रेजेंटेशन देने को पंजाब के जो political लीडर्स थे वो बिल्कुल भी तैयार नहीं थे। तो प्राइम मिनिस्टर लियाकत अली खान इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने में लगे हुए थे, जगह-जगह जाकर लोगों से बात करते थे, रैलीज करते थे, और ऐसी ही एक रैली में रावलपिंडी में उन्हें गोली मार दी गई। एक असैसिन ने उनको गोली मार दी अक्टूबर 1951 में। लियाकत अली खान के असैसिनेशन के बाद नजीमुद्दीन, जो उस वक्त गवर्नर जनरल थे, याद करो ईस्ट बंगाल के चीफ मिनिस्टर जिन्हें गवर्नर जनरल बनाया गया था, ये बन गए प्राइम मिनिस्टर और इनकी जगह गवर्नर जनरल बन जाते हैं गुलाम मोहम्मद। तो अब क्या होता है कि गुलाम मोहम्मद यानी कि governor general is very strong and Nazimuddin is weak. तो देश का प्राइम मिनिस्टर यानी कि हेड ऑफ स्टेट तो है कमजोर और गुलाम मोहम्मद है स्ट्रांग। तो अब दो पावर सेंटर, अब जो पावर सेंटर है वो शिफ्ट हो गया है प्राइम मिनिस्टर से गवर्नर जनरल की तरफ। 1953 में पंजाब में दंगे होते हैं, काफी बड़े राइट्स होते हैं। डिमांड क्या थी कि अहमदिया सेक्ट को नॉन मुस्लिम डिक्लेयर किया जाए, और अहमदियाज और सुन्नी मुस्लिम्स के बीच में प्रॉब्लम ये थी कि ये मानते थे कि एक ही प्रॉफिट है, जबकि अहमदियास का मानना है कि और भी प्रॉफिट्स हैं। बेसिकली अगर शॉर्ट में आपको बताऊं तो इतना ही है। तो कुल मिलाकर जो सुन्नी पॉपुलेशन थी पंजाब की, वो नहीं चाहती थी कि अहमदिया कम्युनिटी का कोई भी व्यक्ति ऊंचे पद पर बैठे या फिर अहमदिया को सिटीजनशिप तक दी जाए। तो अहमदिया सेक्ट के खिलाफ ये दंगे हुए और जो भी पब्लिक ऑफिस में था अहमदिया सेक्ट का या कम्युनिटी का, उनको ऑफिस से डिसमिस कर दिया गया। नजीमुद्दीन ने कोशिश करी कि दंगे रोके जाएं, लेकिन वो असफल रहे। गुलाम मोहम्मद ने इसी बेसिस पर प्राइम मिनिस्टर को डिसमिस कर दिया, सरकार को डिसमिस कर दिया, कहा कि तुम दंगे ही नहीं रोक पा रहे हो, तुम सरकार क्या चलाओगे। तो यहां से ही Pakistan में सरकारें बर्खास्त करने का एक ट्रेडिशन शुरू हो जाता है। इससे यह भी पता चलता है कि गुलाम मोहम्मद अपने वाइस रीगल पावर्स का डिस्प्ले कर रहे हैं, यानी कि जैसा ब्रिटिश सरकार के समय होता था कि जो डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड इंडियन नेताओं की जो सरकारें थी, जो चुनाव होने शुरू हुए थे 1919 के बाद से, उन सरकारों को भी डिसमिस कर दिया जाता था इसी तरह के आ, किसी बहाने के कारण। उसी तरह का कुछ पावर गुलाम मोहम्मद ने भी दिखाया और सरकार को डिसमिस कर दिया। इसी बीच ईस्ट बंगाल में भी प्रॉब्लम्स होनी स्टार्ट हो जाती हैं। ईस्ट बंगाल में भाषा कौन सी बोली जाती थी? बंगाली, बांग्ला। तो बांग्ला भाषा को ऑफिशियल लैंग्वेज का दर्जा वहां पर नहीं दिया जा रहा था। Pakistan की गवर्नमेंट जो पंजाब के पॉलिटिशियंस के द्वारा डोमिनेटेड थी, उसने कहा कि केवल उर्दू ऑफिशियल लैंग्वेज होगी। इसके खिलाफ ईस्ट बंगाल के लोग उठ खड़े हुए, कई सारे दंगे भी हुए। फाइनली इतने सारे प्रोटेस्ट के बाद 1956 में गवर्नमेंट ने बंगाली को भी ऑफिशियल लैंग्वेज का स्टेटस दे दिया, लेकिन वो देना नहीं चाहती थी। तो इसके कारण बंगाली जब यूनाइट होना शुरू हुए, जितनी भी उनकी रीजनल पार्टीज थी वो मुस्लिम लीग के खिलाफ हो गई, क्योंकि मुस्लिम लीग Pakistan में पावर में थी, पंजाब के पॉलिटिशियंस उसे डोमिनेट करते थे। तो यहाँ पर ईस्ट Pakistan के लोगों का कहना था कि ये जो वेस्ट Pakistan या पंजाब के पॉलिटिशियंस हैं, ये हमें तो एक कॉलोनी के रूप में देखते हैं, हम पर तो हम उनकी भाषा थोप रहे हैं, हमारी भाषा ही नहीं है उर्दू, हम तो बंगाली बोलते हैं। इसी माहौल में ईस्ट बंगाल में प्रोविंशियल इलेक्शंस होते हैं, यानी कि लोकल स्टेट इलेक्शंस। तो यहाँ पर जितनी भी रीजनल पार्टीज थी वो मुस्लिम लीग के खिलाफ यूनाइट हो गई। इन्होंने बनाया एक यूनाइटेड फ्रंट और इसमें दो बड़ी पार्टीज थी, कृषक श्रमिक पार्टी फजलुल हक की और आवामी लीग मुजीबुर रहमान की। यहाँ पर मुस्लिम लीग बुरी तरह से हार गई, कंप्लीटली वाइप आउट हो गई इस इलेक्शन में। लेकिन चुनाव के नतीजों के तुरंत बाद दंगे भड़क उठे, स्पेशली ढाका के आसपास काफी दंगे हुए और फजलुल हक अपनी सरकार बनाते उससे पहले ही इन दंगों का बहाना बनाकर जो सेंट्रल गवर्नमेंट थी Pakistan की, उसने गवर्नर्स रूल वहां पर लागू कर दिया। तो यूनाइटेड फ्रंट जिसको इलेक्टोरल विक्ट्री मिली थी वो पावर में आ ही नहीं पाया। इस्कंदर मिर्जा जो कि एक सीनियर सिविल सर्वेंट रहे थे और केंद्र सरकार में Pakistan में मंत्री थे, उन्हें भेजा गया as a governor to rule over the province until stability could be assured. यानी कि जब तक मामला पूरी तरह से शांत नहीं हो जाता, लॉ एंड ऑर्डर नहीं आ जाता, तब तक इस्कंदर मिर्जा को चार्ज दे दिया गया ईस्ट Pakistan का। तो मुस्लिम लीग एक तरह से ईस्ट बंगाल में हारने के बावजूद यहां पर रूल कर रही थी via central government and governor. अब क्योंकि मुस्लिम लीग ईस्ट Pakistan में हार गई थी पूरी तरह से, तो जो सेंट्रल कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी वहां पर उसके नंबर्स कुछ चेंज होते, कम होते।
जो पार्टीज जीती थी उनको वहां पर रिप्रेजेंटेशन देना होता। तो ये काम हो पाता उससे पहले ही कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने गुलाम मोहम्मद के वाइस रीगल पावर्स को कम करने की कोशिश करी। इन्होंने अपनी तरफ से कोशिश करी कि जो गवर्नर जनरल है उसके पावर्स कम हो। बदले में गुलाम मोहम्मद ने क्या किया कि इस बॉडी को यानी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को ही डिसॉल्व कर दिया और पूरी सेंट्रल गवर्नमेंट को रीऑर्गेनाइज करने का काम शुरू कर दिया। हालांकि इस फैसले को Pakistan के हाईकोर्ट में चैलेंज किया गया, लेकिन Pakistan हाईकोर्ट ने कहा कि नहीं, ये डिसीजन रिवर्स नहीं होगा, सरकार बर्खास्त हो जाएगी, कॉन्स्टिट्यूएंट, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली भी डिसॉल्व हो जाएगी। लेकिन कोर्ट ने यह कहा कि अब एक नई कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनाओ क्योंकि संविधान बनने का काम चालू रहना चाहिए। बाय the way अभी तक कॉन्स्टिट्यूशन बनकर तैयार नहीं हुआ है, वी आर इनटू 1953। गुलाम मोहम्मद ने एक कैबिनेट ऑफ टैलेंट्स बनाई, इसको बोला जाता था, बहुत ही टैलेंटेड कैबिनेट थी ये। इसमें इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज थे जैसे इस्कंदर मिर्जा जिसको ईस्ट बंगाल का चार्ज दिया गया था, जनरल मोहम्मद अयूब खान जो आगे चलकर अगेन Pakistan के एक बहुत इंपॉर्टेंट लीडर बनते हैं, he was the army chief of staff at that time. H S Hussain Shaheed Suhrawardy जो अनडिवाइडेड बंगाल के यानी कि आज़ादी से पहले बंगाल के आखिरी चीफ मिनिस्टर थे। और, अ, सुहरावर्दी की खासियत ये थी कि, अ, ये रहते थे कैलकाटा में, यानी कि आज़ादी के बाद कई महीनों तक इनका घर था कैलकाटा में। ये पॉलिटिक्स करते थे ईस्ट बंगाल में यानी कि ईस्ट Pakistan में, और ये सेंट्रल गवर्नमेंट यानी कि वेस्ट Pakistan में जो गवर्नमेंट चलती थी उसका भी हिस्सा थे। तो बहुत ही यूनिक सिनेरियो था एच एस सुहरावर्दी का। एनीवेज, तो ये जो ब्यूरोक्रेट्स थे इन्होंने मुस्लिम लीग का और सरकार का पूरा कंट्रोल अपने हाथ में ले लिया इन लोगों ने, और कई और भी इसमें लोग थे। 1955 में Pakistan की गवर्नमेंट ने डिसाइड किया कि जो चार वेस्ट Pakistan के प्रोविंसेस हैं उनको मिलाकर एक एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट बना दिया जाए, और जो ईस्ट बंगाल है उसका नाम ऑफिशियली चेंज करके ईस्ट Pakistan कर दिया गया और इसको दूसरा एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट बना दिया गया। ये मूव क्यों था? ताकि अगर भविष्य में जो नेशनल पार्लियामेंट बनती है वो दोनों के बीच में बराबर डिवाइड हो, ये, अ, उसका लॉजिक था। 1955 में गुलाम मोहम्मद ऑफिस से रिटायर हो जाते हैं या डिसमिस कर दिए जाते हैं, मतलब उनको बेसिकली धक्का मारकर हटा दिया गया, और इस्कंदर मिर्जा बन जाते हैं अब गवर्नर जनरल। तो now he is the fourth governor general of Pakistan, Iskander Mirza, and he will be the first president of Pakistan also. ये आखिरी गवर्नर जनरल थे और इनके बाद ये गवर्नर जनरल का पद खत्म हो गया और ये बन गए Pakistan के पहले प्राइम मिनिस्टर भी। I am sorry, president, not prime minister. तो 1956 में नई कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली फाइनली Pakistan के कॉन्स्टिट्यूशन का काम खत्म करती है। Pakistan को एक इस्लामिक रिपब्लिक डिक्लेयर किया जाता है और एक नेशनल पार्लियामेंट बनती है जिसमें एक हाउस होगा, दो हाउस नहीं होंगे, अपर लोअर हाउस नहीं है, there is only one house जिसमें 300 मेंबर्स हैं और इसमें ईस्ट और वेस्ट Pakistan को इक्वली रिप्रेजेंट किया जाएगा आबादी के अनुसार। 10 एडिशनल सीट्स महिलाओं के लिए रिजर्व करी गई, half from East Pakistan, half from वेस्ट Pakistan. प्राइम मिनिस्टर और कैबिनेट गवर्न करेंगे पार्लियामेंट के अनुसार। वही जो वेस्टमिंस्टर वाला सिस्टम है भारत में भी फॉलो होता है, बिल्कुल उसी तरह का सिस्टम एनविसाज किया गया था। प्रेसिडेंट को कुछ रिजर्व पावर्स दी गई थी और इस्कंदर मिर्जा अब गवर्नर जनरल की जगह बन गए प्रेसिडेंट। लेकिन इस्कंदर मिर्जा इतना जल्दी झुकने को तैयार नहीं थे। इस्कंदर मिर्जा नहीं चाहते थे कि पार्लियामेंट बहुत ज़्यादा पावरफुल हो, तो वो पार्लियामेंट जो भी कहती थी उसको रोकने की कोशिश करते थे या उसमें अपनी चलाने की कोशिश करने लगे। इस्कंदर मिर्जा ने एक के बाद एक कई प्राइम मिनिस्टर्स को डिसमिस कर दिया। कई केस तो ऐसे भी थे जहां एक एक महीने सरकार चली और उसके बाद वो सरकार को डिसमिस कर दिया गया इस्कंदर मिर्जा के द्वारा, even without a vote of confidence. मौका ही नहीं दिया जाता था कि वो अपनी मेजोरिटी प्रूव कर सकें। इसके कारण Pakistan में इंस्टेबिलिटी आ गई थी उस वक्त, 1956 की बात कर रहा हूं मैं, ये कई सारे प्रोविंसेस में केओस था। ईस्ट Pakistan में प्रॉब्लम्स बढ़ती जा रही थी क्योंकि बंगाली प्लस दूर से कंट्रोल करने का जो इशू था ये बढ़ता जा रहा था और मिर्जा पर यह आरोप लग रहे थे लोकल लीडर्स के द्वारा कि Mirza is trying to become a dictator, यानी कि प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट ना रहकर बल्कि तानाशाह बनने की कोशिश कर रहे हैं। तो इसी माहौल में, इसी तानाशाह को हटाने के लिए जनरल अयूब खान, जो खुद उनके एक सीनियर मेंबर थे कैबिनेट के और Pakistan की आर्मी के चीफ ऑफ स्टाफ थे, इन्होंने Pakistan का पहला कूडेटा कर दिया। यानी कि Pakistan में पहला मिलिट्री तख्ता पलट होता है 1958 में। तो Pakistan की सत्ता अब चली गई मिलिट्री जनरल अयूब खान के हाथ में, जिन्होंने ऑलमोस्ट 10 साल तक एक छत्र राज किया। बीच में कुछ समय था जब इन्होंने नहीं किया था रूल, बट ऑलमोस्ट 10 इयर्स के लिए general Ayub Khan was the leader of Pakistan. He deposed Iskandar Mirza. तो ये Pakistan का पहला कूडेटा होता है। लेकिन अयूब खान के सामने भी सबसे बड़ा चैलेंज था ईस्ट Pakistan की समस्याएं। वहां की प्रॉब्लम्स बढ़ती गई, बहुत सारे प्रोटेस्ट हो रहे थे और अल्टीमेटली उसी के कारण 1969 में जनरल अयूब खान को इस्तीफा देना पड़ा और इसकी जगह एक नया मिलिट्री रूलर आ जाते हैं पावर में, याह्या खान। तो याह्या खान अयूब खान के समय में आर्मी के हेड थे। He was the army general. Yahya Khan 66 में आर्मी जनरल बने थे 65 के युद्ध के बाद। तो याह्या खान पावर में आ जाते हैं, दो साल के लिए लगभग ये पावर में रहते हैं। 71 में जब इंडिया Pakistan वॉर होता है, बांग्लादेश लिबरेशन वॉर होता है, उसके बाद याह्या खान भी इस्तीफा दे देते हैं। अब आते हैं हम 1970 पर। तो देखो, Pakistan में अभी तक आम चुनाव नहीं हुए हैं, प्रोविंशियल इलेक्शंस हुए हैं, लेकिन पूरे देश में एक साथ केंद्र सरकार बनाने के लिए कोई चुनाव नहीं हुआ है। आधा समय तो वैसे ही देश का political टर्मोइल में निकल गया, शुरुआत के जो सात आठ साल थे, उसके बाद पावर चली गई अयूब खान के हाथ में, जो मिलिट्री जनरल थे, तानाशाह थे, चुनाव करवाया ही नहीं उन्होंने। 1970 में जाकर याह्या खान के टाइम में फाइनली Pakistan का पहला नेशनल इलेक्शन करवाया जाता है। भारत में उस वक्त तक चार जनरल इलेक्शंस हो चुके थे, Pakistan का ये पहला इलेक्शन था और इस पहले इलेक्शन ने Pakistan को दो हिस्सों में बांट दिया। कैसे? तो देखिए, 300 कॉन्स्टिट्यूएंसीज थी, जिनमें से 162 थी ईस्ट Pakistan में और 138 वेस्ट Pakistan में, क्योंकि ईस्ट Pakistan की पॉपुलेशन ज्यादा थी। ईस्ट Pakistan में शेख मुजीबुर रहमान की अवामी लीग ने कैंपेन किया ऑटोनॉमी के ग्राउंड्स पर। इन्होंने कहा कि ऑटोनॉमी चाहिए हमें ईस्ट Pakistan को, और इन्हें मिला क्लीन स्वीप।
162 में से 160 सीट्स शेख मुजीबुर रहमान की अवामी लीग को मिल गई। केवल एक सीट पर जमात इस्लामी जीती थी और एक सीट पर चुनाव पोस्टपोन कर दिया गया था। तो एक तरह से सारी की सारी सीटें ये ले गए। और दूसरी ओर जो वेस्ट Pakistan था, वहां पर एक नई party, Pakistan people's party PPP चुनाव जीती। वहां पर जो 138 सीट थी उनमें से 81 पर मेजॉरिटी हासिल करी जुल्फिकार अली भुट्टो की Pakistan पीपल्स पार्टी ने। तो ये नई पार्टी थी, 1967 में बनी थी। मेनली जो अयूब खान के अगेंस्ट थे लोग, वो इकट्ठा होकर उन्होंने ये पार्टी बनाई थी। It was a left leaning party, socialist और लेफ्ट लीनिंग आइडियल्स वाली पार्टी थी ये। तो अब इन 300 सीटों में जब मुजीबुर रहमान को 160 सीट्स पर मेजॉरिटी मिल गई तो डायरेक्टली ये सरकार बना सकते हैं, इनको 150 प्लस सीट्स मिल गई हैं, लेकिन ये डायरेक्टली सरकार बना नहीं पाए। तो this is Sheikh Mujibur Rahman and this is Zulfikar Ali Bhutto. तो जुल्फिकार अली भुट्टो ने यह कहा कि पीपीपी वेस्ट Pakistan में सारी सीट जीती है और मुजीबुर रहमान की अवामी लीग को वेस्ट Pakistan में एक भी सीट नहीं मिली है, तो इनको सरकार बनाने का कोई हक नहीं है। और अल्टीमेटली जो वेस्ट Pakistan का एस्टैब्लिशमेंट था, जो Pakistan के पंजाब बेस के पॉलिटिशियंस थे और जो मिलिट्री थी, वो नहीं चाहते थे कि Pakistan देश का भविष्य एक ईस्ट बंगाल के पॉलिटिशियन के हाथ में चला जाए। तो उन्होंने ये बहाना किया कि मुजीबुर रहमान की पार्टी वेस्ट Pakistan में कोई उसका बेस नहीं है, बिल्कुल नहीं जीती है, तो पूरी सरकार इनकी नहीं बन सकती, कोई ना कोई फॉर्मूला बनाकर एक ज्वाइंट सरकार बना सकते हैं। प्रेसिडेंट याह्या खान ने दोनों के बीच में मध्यस्थता करने की कोशिश करी, लेकिन मुजीबुर रहमान ने कहा कि जब हम मेजॉरिटी जीते हैं, चुनाव का मतलब ही यही होता है कि जो मेजॉरिटी लेकर आता है उसको सरकार बनाने का अधिकार है, तो ये आप हमसे कैसे छीन सकते हो। He was unwilling to compromise on the agenda of autonomy. उन्होंने, उनका पोल प्रॉमिस, उन्होंने अपने लोगों से वादा ही यही किया था कि हम ईस्ट बंगाल को, ईस्ट Pakistan को ऑटोनॉमी दिलवाएंगे, लेकिन इस वाली बात पर वेस्ट Pakistan के नेता राजी नहीं थे, तो इसीलिए कॉम्प्रोमाइज हो नहीं पाया। तो भुट्टो और उनके एसोसिएट्स ने ये देखा कि अल्टीमेटली इस फेडरेशन में आगे हमारा भविष्य है नहीं, तो 3-4 महीने तक ये सारे नेगोशिएशन चलते रहे। अल्टीमेटली भुट्टो ने याह्या खान को ये कन्विंस कर दिया कि नेशनल असेंबली को कन्वीन ही मत कराओ, यानी कि जब नेशनल असेंबली मिलेगी ही नहीं, वहां पर वोटिंग ही नहीं होगी, तो सरकार कौन बनाएगा। इस बात से नाराज होकर मुजीबुर रहमान ने डिक्लेयर कर दिया कि अब वेस्ट Pakistan से हमारा अलग होने का वक्त आ गया है। वायलेंट प्रोटेस्ट, स्ट्राइक्स और बॉयकॉट शुरू हो गए ईस्ट Pakistan में। अवामी लीग के जो लोग हैं उन्होंने बड़े स्तर पर प्रोटेस्ट करना शुरू किया। इनफैक्ट कई नॉन बंगालीज पर हमले भी किए गए, स्पेशली जो बिहारी कम्युनिटी थी भारत की, वहां पर उन पर भी कई हमले किए गए। लेकिन इस सब के कारण मार्च 1971 आते आते ये लगने लगा था कि सिचुएशन सिविल वॉर की हो सकती है। तो 25 मार्च 1971 को अवामी लीग के खिलाफ Pakistan की आर्मी ने अपना क्रैकडाउन शुरू किया और उसी दिन मुजीबुर रहमान को भी अरेस्ट कर लिया गया। मुजीबुर रहमान को जेल में डाल दिया गया, वेस्ट Pakistan की एक सीक्रेट जेल में। और by the way Zulfikar Ali Bhutto को भी जेल में डाल दिया गया था, याह्या खान ने दोनों को जेल में डाल दिया था कुछ समय के लिए।
ढाका यूनिवर्सिटी में फायरिंग करी गई, बहुत सारे इंटेलेक्चुअल्स और स्टूडेंट्स को मारा गया और आज भी एक स्टैचू बना हुआ है बंगाली इंटेलेक्चुअल्स की किलिंग पर। बेसिकली पाकिस्तानी आर्मी ने कई सारी अट्रॉसिटीज़ करी 1971 में और इसके बारे में आपको ज़्यादा जानना है तो आप सिद्धांत सर के द्वारा बनाए गए इस लेक्चर को भी देख सकते हैं। और ये जो जेनोसाइड है, जी हाँ, इसको जेनोसाइड कहा जाता है बांग्लादेश का, ये जेनोसाइड में खास बात ये रही थी कि जो यूएस एम्बेसडर थे उस वक्त Pakistan में, वो कंटिन्यूसली अपनी सरकार को लिख रहे थे कि आप बांग्लादेश में, ईस्ट Pakistan में चल रहे जेनोसाइड के लिए कुछ कीजिए, लेकिन Pakistan गवर्नमेंट यूएस गवर्नमेंट से सपोर्ट चाहती थी, तो यूएस ने यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में Pakistan का साथ दिया। दूसरी ओर सोवियत यूनियन ने भारत का साथ दिया और जो ईस्ट Pakistan उस अब बांग्लादेश बन, बनने ही वाला था वो, उसका साथ दिया। तो ये जेनोसाइड और इसकी जानकारी यूएस गवर्नमेंट को थी, लेकिन इन्होंने कोई एक्शन नहीं लिया। तो मुक्ति बाहिनी बंगाली रेजिस्टेंस बनाया गया, इसमें वो लोग थे जो सरकार से नाराज थे और इनको सपोर्ट देना शुरू किया भारत की गवर्नमेंट और आर्मी ने भी। पाकिस्तानी आर्मी लड़ाई को रोक नहीं पाई क्योंकि मुक्ति बाहिनी को जो सपोर्ट था वो इंडियन फोर्सेस के द्वारा दिया जा रहा था कई महीनों तक, और फाइनली दिसंबर महीना आते आते साल खत्म होने के समय इंडियन आर्मी ने ऑफिशियली लड़ाई छेड़ दी, जंग छेड़ दी। Indian army attacked East Pakistan और वहां पर Pakistan की जो आर्मी तुरंत कुछ ही दिन के अंदर हार गई और 16 दिसंबर को वहां पर आर्मिस्टिस साइन कर लिया जाता है। 93,000 पाकिस्तानी आर्मी सोल्जर्स ने सरेंडर किया इंडियन आर्मी के सामने। ये अपने आप में एक रिकॉर्ड था वर्ल्ड वॉर टू के बाद। याह्या खान इस हार के कारण Pakistan में अपना सपोर्ट हार गए। He had to resign right after the Bangladesh became independent. ये पाकिस्तानी आर्मी के लिए एक बहुत बड़ा सदमा था, धक्का था। पाकिस्तानी आर्मी ने उसके बाद कुछ सालों तक पॉलिटिक्स में इंटरफेयर करने से मना कर दिया। It retired from the politics अपनी खुद की रेपुटेशन और फोर्सेस को बढ़ाने के लिए। जुल्फिकार अली भुट्टो जो वेस्ट Pakistan में मेजोरिटी लेकर आए थे, वो अब वेस्ट Pakistan में इस हार के बाद उन्होंने देश को फिर से संभालने की कोशिश करी। पहले तो ये प्रेसिडेंट बन गए, याह्या खान के पद से हटते ही तुरंत प्रेसिडेंट बन गए और फिर दो साल बाद ये बन गए प्राइम मिनिस्टर। एक नया कॉन्स्टिट्यूशन आता है, इस नए कॉन्स्टिट्यूशन को भुट्टो और उनकी पार्टी ने ही अडॉप्ट करवाया था और इस कॉन्स्टिट्यूशन में इन्होंने ये मेक श्योर किया कि प्राइम मिनिस्टर के पास ज़्यादा पावर हो, प्रेसिडेंट के बदले प्राइम मिनिस्टर के पास पावर कंसोलिडेटेड होनी चाहिए और इसीलिए भुट्टो ने प्रेसिडेंसी से हटकर अब प्राइम मिनिस्टर का पद ले लिया। लेकिन भुट्टो को भी सत्ता में आने के बाद एब्सोल्यूट पावर की तरफ जाने लगे भुट्टो और आसपास उनके जो भी लोग थे, he became suspicious of them. उनके साथ ही उनके दूसरे नेता सबसे उनको डर लगने लगा या सस्पिशन होने लगा और भुट्टो ने भी कई लोगों को अरेस्ट करवाया, उनके खुद के पार्टी के लोग, यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स, political राइवल्स, इन लोगों को अरेस्ट करके जेल में डाल दिया जाता था। 1977 में Pakistan का दूसरा नेशनल इलेक्शन होता है। 77 में भारत में भी चुनाव था, Pakistan में भी चुनाव हुआ। इस चुनाव में Pakistan पीपल्स पार्टी को लैंडस्लाइड विक्ट्री मिली, लेकिन ये जीत इतनी ज़्यादा अच्छी थी कि लोगों को इस पर डाउट होने लगा और पूरे देश में वोटर फ्रॉड हुआ था, क्योंकि कई जगह भुट्टो की पार्टी के कैंडिडेट उतने वोट से जीते थे जितने टोटल वोटर ही नहीं थे उस एरिया में। तो ऐसे में लोगों ने इसके खिलाफ प्रदर्शन किया। जब चुनाव के नतीजे आए तो नतीजों के खिलाफ प्रदर्शन हुआ, स्पेशली जो अपोजिशन पार्टीज थी उन्होंने, और आर्मी ने इस पूरे सिनेरियो में इंटरवीन किया। तो आर्मी फिर से पाकिस्तानी पॉलिटिक्स में इंटरवीन करती है। जुल्फिकार अली भुट्टो को आर्मी के द्वारा अरेस्ट कर लिया गया और इनकी सरकार को डिसॉल्व कर दिया। जनरल मोहम्मद जिया उल हक जो आर्मी के जनरल थे, चीफ थे, उन्होंने गवर्नमेंट को अपने हाथ में ले लिया। He became the president in 1978। और ये वाला जो कू था ये भी एक तरह का कूडेटा था। तो Pakistan में अगेन जो मिलिट्री कू है उसका ट्रेडिशन कंटिन्यू रहता है। भुट्टो के खिलाफ मुकदमा चला, ultimately he was found guilty और इनको फांसी की सजा दी गई। तो 1979 में जुल्फिकार अली भुट्टो को फांसी पर लटका दिया गया। अब अगले 10 साल तक जिया उल हक Pakistan पर एक छत्र राज करते हैं एंड जिया उल हक ने Pakistan के कैरेक्टर को हमेशा के लिए बदल कर रख दिया। Zia himself was a devout Muslim, ये बहुत ज़्यादा रिलीजन में बिलीव करते थे और इनका ये मानना था कि रिलीजन से ही Pakistan देश का गाइडेंस होना चाहिए, यानी कि जितने भी इंस्टीट्यूशंस हैं, जितने भी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस हैं, उनमें धर्म का भी कुछ पार्ट होना चाहिए। अब इसी समय में, इस डेकेड में सोवियत यूनियन ने अफगानिस्तान पर हमला किया था। सेवेंटीज़ में हमला शुरू हो गया था, लेकिन एट्टीज़ में मेजर लड़ाई हुई थी। तो जिया ने यह कहा कि जो भी Pakistan और अफगानिस्तान के मुस्लिम हैं, इन दोनों को गॉडलेस सोवियट्स के खिलाफ लड़ना चाहिए और इन दोनों के बीच में ये बात कॉमन है। और इसी समय इन्होंने जिस तरह से Pakistan के कल्चर, Pakistan की सोसाइटी को चेंज करना शुरू किया, उस पर एक बहुत अच्छी किताब है, अगर आपको समय हो तो पढ़िएगा, घोस्ट वॉर्स। इस किताब में ये बताया गया कि किस तरह से जनरल जिया उल हक के रूल में Pakistan का इस्लामाइजेशन शुरू हुआ, किस तरह से यूनिवर्सिटीज़ में जहां काफ़ी ओपन माहौल हुआ करता था नाइनटीन सेवेंटीज़ में, ओपन शायद शब्द गलत होगा, नॉर्मल माहौल हुआ करता था, लेकिन 79 आते आते वहां पर जमाते इस्लामी के स्टूडेंट विंग्स का कंट्रोल आ गया और उन्होंने स्टूडेंट्स पर, स्पेशली महिलाओं पर कई तरह के रिस्ट्रिक्शंस लगा दिए कि वेस्टर्न कपड़े नहीं पहन सकते, आपको बुर्का रखना ज़रूरी है। तो इस तरह के रूल्स आने शुरू हो गए थे। अब सोवियत इन्वेजन के बाद एक और फ़ायदा हुआ Pakistan को, वो ये कि यूएसए सोवियत के खिलाफ था, कोल्ड वॉर चल रहा था, तो यूएसए ने अफगान रेजिस्टेंस का साथ देना शुरू किया और Pakistan की इसमें मदद ली। तो Pakistan खुद अफगानिस्तान रेजिस्टेंस को, यानी कि मुजाहिदीन को अपना सपोर्ट दे रहा था। और एक नुकसान उसमें Pakistan का भी था कि यहाँ पर लाखों अफगान शरणार्थी आए, लेकिन फिर भी इन सबको शरण दी गई। पेशावर के पास में बहुत बड़ा रेफ्यूजी कैंप बना और इस समय जो अफगान रेजिस्टेंस था वो पूरी तरह से पेशावर से चलता था, यानी कि जो अफगानिस्तान में मुजाहिदीन थे उनका एक तरह से हेडक्वार्टर बन गया था पेशावर शहर।
और इस मुजाहिदीन रेजिस्टेंस को सपोर्ट करने के लिए सऊदी अरेबिया और यूएसए से बहुत सारा पैसा Pakistan आने लगा। इनफैक्ट Pakistan यूएसए का तीसरा सबसे बड़ा मिलिट्री एड का रेसिपिएंट बन गया। और Pakistan न्यूक्लियर वेपन भी डेवलप कर रहा था इस वक्त, लेकिन फिर भी उसके बावजूद यूएसए ने Pakistan को फंडिंग देनी जारी रखी। 1979 में इस्लामिक रिवोल्यूशन होता है ईरान में, और उसके बाद जिया उल हक और ज़्यादा एनकरेज हो गए कि जो भी political सिस्टम है वो रिलीजियस प्रिंसिपल्स के द्वारा गाइडेड होना ज़रूरी है, जैसा कि ईरान में देखा गया था। बेसिकली ईरान एक बहुत सक्सेसफुल एग्जाम्पल के रूप में उन लोगों के सामने आ गया। तो अब धीरे धीरे क्रिमिनल पनिशमेंट्स इस्लामिक लॉ के अनुसार दी जाने लगी और जिया उल हक तो बैंकिंग प्रैक्टिसेस में भी इस्लामिक रूल्स को फॉलो करवाने की बातें करने लगे थे। 1984 में जिया उल हक ने अपने इस इस्लामाइजेशन प्रोग्राम को एक रेफरेंडम के रूप में जनता के सामने रखा और रेफरेंडम में ओवरवेलमिंग अप्रूवल मिला। Majority of of the people supported his programme. तो ज़्यादातर लोगों ने इनके इस्लामाइजेशन प्रोग्राम को सपोर्ट किया। 1985 में जिया उल हक ने चुनाव करवाए, नेशनल और प्रोविंशियल दोनों चुनाव थे, लेकिन कोई भी political पार्टी इस चुनाव में हिस्सा नहीं ले सकती थी। सारे कैंडिडेट इंडिपेंडेंट थे और आप मैप देखिए, उस वक्त जो चुनाव जीते थे पूरे मैप का कलर एक ही है, कोई विरोधी पार्टी नहीं है, सब इंडिपेंडेंट लोग इसमें चुनाव जीते थे। मोस्टली सारे जो जिया उल हक के खास चुने हुए लोग थे उन्हीं लोगों को चुनाव जिताया गया और प्राइम मिनिस्टर भी जिया उल हक के द्वारा हैंड पिक किया गया। मोहम्मद खान जुनेजो जो उस वक्त कोई बहुत बड़े पॉलिटिशियन नहीं थे, उसको उनको बना दिया गया प्राइम मिनिस्टर। और जो मार्शल लॉ लगा हुआ था आठ सालों से Pakistan में, उस वक्त मार्शल लॉ था, जिया उल हक ने आते ही मार्शल लॉ लगा दिया था, उसे भी हटा दिया गया। तो 85 में जिया उल हक ने कोशिश करी कि सरकार बनाकर सरकार चलाई जाए। 1986 में प्राइम मिनिस्टर जुनेजो ने अनाउंस किया कि वो Pakistan मुस्लिम लीग को फिर से रिवाइव करेंगे और पीएमएल जे नाम से पार्टी चलाएंगे। 86 में एक और डेवलपमेंट होता है कि जुल्फिकार अली भुट्टो, Pakistan के वो प्राइम मिनिस्टर जिनको फांसी पर लटका दिया गया था, उनकी डॉटर बेनजीर आती हैं Pakistan और पॉलिटिक्स में एंट्री कर लेती हैं। अब मार्शल लॉ हटाने के बाद Pakistan के अंदर एक प्रॉब्लम शुरू होती है। जो अलग अलग एथनिक कम्युनिटीज हैं उनके बीच में लड़ाई शुरू होती है। खास करके कराची शहर एक बहुत बड़ा बैटल ग्राउंड बन गया। सिंधी जो वहां के नेटिव थे और जो मुस्लिम इमिग्रेंट्स आए थे भारत से, जिन्हें मुहाजिर कहा जाता था, उनके बीच में। और बाद में धीरे धीरे जब अफगान रेफ्यूजीज यहाँ आने लगे तो अफगान रेफ्यूजीज भी एक बहुत बड़ा गुट बन गया। तो सिंधी वर्सेस मुहाजिर्स वर्सेस अफगान पख्तून, ये तीनों के बीच में gang war, turf war, ethnic conflicts बहुत बड़े स्तर पर चलती रही। इनफैक्ट कराची में आज भी काफी हद तक ये कॉन्फ्लिक्ट है, लेकिन उस समय ये बहुत डेडली थी। तो ये कॉन्फ्लिक्ट को कोई सरकार कंट्रोल नहीं कर पाई। दूसरा Pakistan के सामने चैलेंज ये था कि नारकोटिक्स और वेपन्स ट्रेड बढ़ता जा रहा था, खास करके जो अफगानिस्तान से लगता हुआ इलाका है वहां पर ओपियम आ रहा था, वेपन्स आ रहे थे, ये Pakistan के लिए एक प्रॉब्लम बनती जा रही थी।
1988 में जिया उल हक जिया उल हक को ये लगा कि जो सरकार है वो कुछ भी नहीं कर रही है, it is very corrupt government और इनसे कुछ संभल नहीं रहा है। तो जो उनके द्वारा हैंड पिक करी गई गवर्नमेंट थी प्राइम मिनिस्टर जुनेजो की, उसी को इन्होंने डिसमिस कर दिया on charges of corruption and political incompetence कि तुमसे ना हो पाएगा, तुम सरकार से हट जाओ। लेकिन किस्मत देखिए, ये करते ही जिया उल हक का खुद का प्लेन क्रैश हो गया। हालांकि ये बहुत मिस्टीरियस सर्कमस्टांसेस में हुआ था। आज भी कई तरह की कॉन्स्पिरेसी थियरीज हैं कि जिया उल हक का एयरक्राफ्ट कैसे एकदम से ब्लास्ट हो गया जस्ट टेक ऑफ करने के बाद, और उसी ब्लास्ट में जो यूएस एम्बेसडर थे Pakistan के वो भी मारे गए और कई सारे टॉप रैंकिंग पाकिस्तानी जनरल्स भी मारे गए। अब जिया उल हक की डेथ के बाद Pakistan में अचानक से एक वैक्यूम आ जाता है और इस वैक्यूम में टेम्परेरीली गुलाम इशाक खान बन जाते हैं प्रेसिडेंट। तो गुलाम इशाक खान सेनेट के चेयरमैन थे, एक तरह से स्पीकर का पद जो होता है वो इनका था। लेकिन लॉज ऑफ सक्सेशन हर देश में होते हैं कि अगर प्रधानमंत्री नहीं तो कौन डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर होगा, डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर नहीं तो कौन होगा, उसके अनुसार गुलाम इशाक खान बन जाते हैं प्रेसिडेंट। 1988 में गुलाम इशाक खान इलेक्शंस करवाते हैं और इस इलेक्शन में बेनज़ीर भुट्टो जो अब पीपीपी की लीडर हैं, उनकी पार्टी मेजॉरिटी लेकर आती है। पीपीपी सिंध में जीत गई थी, नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस में जीत गई थी, लेकिन पंजाब में नहीं जीत पाई थी। पंजाब में एक नेता उभर कर आते हैं नवाज शरीफ। नवाज शरीफ एक democratic alliance, Islamic democratic alliance को लीड कर रहे थे। इसमें मोस्टली वो पार्टीज थी जो जिया उल हक को फेवर करती थी, उन पार्टीज को लीड कर रहे थे Nawaz Sharif. He was a Punjabi businessman, बहुत अमीर बिजनेसमैन थे, आज भी हैं <clears throat> और ये पंजाब में चीफ मिनिस्टर बन जाते हैं, लेकिन नेशनली जो मेजॉरिटी है वो आती है बेनज़ीर भुट्टो की। तो इसी समय से 1988 से लेकर 1999 तक Pakistan में अब 11 साल तक या तो बेनज़ीर भुट्टो या नवाज शरीफ, इन दोनों की सरकार ऑल्टरनेट होती रही। कभी 2 साल ये रहते, कभी 3 साल ये रहते। तो दिसंबर 1988 में बेनज़ीर भुट्टो बनती हैं Pakistan की पहली और दुनिया में किसी भी इस्लामिक कंट्री की पहली महिला prime minister. She was the first women to head a Muslim state in the world. तो बेनज़ीर भुट्टो की सरकार जब आई थी तो बहुत उम्मीदें थी इनसे लोगों को, लेकिन ये ज़्यादा अपनी उम्मीदों पर खरा उतर नहीं पाई। अब इसी बीच सोवियत यूनियन ने अफगानिस्तान से अपनी फोर्सेस विड्रॉ कर ली थी, लेकिन सोवियत यूनियन अपनी एक पपेट गवर्नमेंट अफगानिस्तान में खड़ी करके चला गया था। इस पपेट गवर्नमेंट के खिलाफ जो लोग उठ खड़े हुए थे उनको Pakistan की आर्मी और Pakistan का एस्टैब्लिशमेंट सपोर्ट कर रहा था। तो भुट्टो ने आर्मी को अपना प्रॉक्सी वॉर जारी रखने दिया क्योंकि उनको आर्मी की आवश्यकता थी कराची जैसे सिटी में, सिंध जो उनका नेटिव प्रोविंस है वहां पर ये एथनिक अनरेस्ट को रोकने के लिए। मैंने आपको बताया था कि मुहाजिर वर्सेस सिंधीज के बीच में एक डेडली लड़ाई चल रही थी कराची में, उसको रोकने के लिए आर्मी की आवश्यकता थी और इसीलिए आर्मी को अफगानिस्तान वाले एरिया में फ्री हैंड दे दिया गया। लेकिन सिंध में जो ये प्रॉब्लम्स हैं ये सही सॉल्व हो नहीं पा रही थी और इसीलिए भुट्टो का जो बेस था, उनका जो सपोर्टर बेस था, वो उनसे नाराज हो गया और धीरे धीरे भुट्टो अनपॉपुलर लीडर बन गई। तो जहां वो एक बहुत ही पॉपुलर मेजॉरिटी लेकर आई थी, 2 साल के अंदर अंदर सिचुएशन पूरी बदल जाती है।
और कोएलिशन गवर्नमेंट बनाने की बजाय भुट्टो ने नवाज शरीफ को चीफ मिनिस्टर ऑफ पंजाब के पद से हटाने की कोशिश करने, करनी शुरू कर दी। ऐसे में शरीफ ने वापस भुट्टो पर कई तरह के आरोप लगाए कि ये सरकार करप्ट है, इनकॉम्पिटेंट है, और धीरे-धीरे पूरे देश से ये आवाज़ें आने लगी कि बेनज़ीर भुट्टो को इस्तीफा दे देना चाहिए। लेकिन फाइनल पॉइंट क्या था, बेनज़ीर भुट्टो ने लेफ्टिनेंट जनरल हामिद गुल को आईएसआई के हेड से हटा दिया था, क्योंकि ऐसा माना जाता था कि Hamid Gul was very close to president Ishaq Khan, तो भुट्टो ने इनको डिसमिस कर दिया। जैसे ही ये डिसमिस किया और उन्होंने आर्मी की स्ट्रेटेजीज पर सवाल उठाने शुरू किए कि अफगानिस्तान में आप फेल हो रहे हो, तो ऐसे में आर्मी के भी जो टॉप लीडर्स थे वो भी भुट्टो से नाराज हो गए। तो कुल मिलाकर चारों तरफ से, पब्लिक में, आर्मी में, आईएसआई में, हर तरफ से भुट्टो, अ, घिर गई थी, अ, शी-, उनके खिलाफ थे सभी लोग जितने भी टॉप लीडर्स थे। और 1990 में फाइनली प्रेसिडेंट इशाक खान ने बेनज़ीर भुट्टो की सरकार को बर्खास्त कर दिया और बोला कि नए फ्रेश इलेक्शंस होंगे। और इन इलेक्शंस में नवाज शरीफ की जो पार्टी है वो जीत जाती है और नवाज शरीफ बन जाते हैं पहली बार Pakistan के प्राइम मिनिस्टर। अब नवाज शरीफ, मैंने आपको बताया था कि जिया उल हक के फेवर के हुआ करते थे, तो इन्होंने वो जिया उल हक का जो प्रोग्राम था उसको कंटिन्यू किया और जिया उल हक के समय में शुरू हुआ इस्लामाइजेशन का जो प्रोग्राम था वो और ज़्यादा बढ़ गया during the rule of Nawaz Sharif. इन्होंने इस्लामिक रेडिकलाइजेशन को बढ़ावा दिया क्योंकि इनको सपोर्ट चाहिए था ऑर्थोडॉक्स मुस्लिम एलिमेंट्स का, अपनी इस्लामिक डेमोक्रेटिक अलायंस को और ज़्यादा पॉपुलर बनाने के लिए। इन्होंने, नवाज शरीफ ने नेशनल असेंबली में एक बिल पास कराया शरीयत कानून को लाने के लिए और इससे Pakistan में नाइन्टीज़ में जाकर फाइनली शरीयत कानून बन गया। तो Pakistan में शुरुआती 40 साल तक शरीयत लॉ नहीं था, लेकिन नवाज शरीफ के रूल में नाइनटीन नाइन्टीज़ में, अर्ली नाइन्टीज़ में शरीयत कानून ला दिया जाता है। लेकिन Pakistan की इकोनॉमी की हालत इस बीच काफ़ी ख़राब हो रही थी और नवाज शरीफ को बैंकिंग वर्ल्ड से और कमर्शियल वर्ल्ड में जो लोग थे उनकी भी सपोर्ट की आवश्यकता थी, लेकिन दूसरी ओर वो रेडिकलाइजेशन को फेवर कर रहे थे। तो ऐसे में जो नवाज शरीफ का कोएलिशन है उसमें टकराव बढ़ता गया और देश में लॉलेसनेस बढ़ती जा रही थी, सरकार से लोगों की नाराजगी, इस सरकार से भी नाराजगी बढ़ती गई। 1991 में नवाज शरीफ ने army staff, army chief of staff general Baig को रिप्लेस कर दिया जनरल आसिफ नवाज से। 92 में अफगानिस्तान में जो कम्युनिस्ट रेजीम थी जिसको सोवियत यूनियन ने खड़ा किया था, पपेट गवर्नमेंट, वो गिर जाती है और Pakistan की मिलिट्री जो तालिबान को सपोर्ट कर रही थी, ये तालिबान काबुल की ओर अग्रसर हो जाता है। तो तालिबान साउथ अफगानिस्तान से स्टार्ट हुआ और धीरे-धीरे उसने काबुल पर भी अपना कब्जा जमा लिया। 93 में जनरल आसिफ नवाज, जिसको Pakistan आर्मी का चीफ बनाया गया था, उनकी मृत्यु हो जाती है बहुत ही मिस्टीरियस सर्कमस्टांसेस में। इनफैक्ट इस पर एक इंडिया टुडे का बहुत अच्छा आर्टिकल है, चाहो तो पढ़ लेना, समय हो तो पढ़ लेना। तो ये जनरल आसिफ नवाज की जो डेथ है ये आज भी बहुत ज़्यादा मिस्टीरियस है।
अब प्रेसिडेंट इशाक खान ने लेफ्टिनेंट जनरल अब्दुल वाहिद काकर को उनका सक्सेसर अनाउंस कर दिया बिना प्राइम मिनिस्टर को कंसल्ट किए। नवाज शरीफ इससे नाराज हो गए और उन्होंने कहा कि इशाक खान मेरे से पूछे बिना आर्मी के जनरल को अपॉइंट कैसे कर सकते हैं। और शरीफ ने कहा कि ये ज़रूरत है कि अब प्रेसिडेंट के पावर्स को, वाइस रीगल पावर्स को कम किया जाए। तो दूसरी ओर प्रेसिडेंट इशाक खान ने अपने कॉन्स्टिट्यूशनल पावर्स का इस्तेमाल करते हुए शरीफ गवर्नमेंट को बर्खास्त कर दिया और नेशनल असेंबली को भी डिसॉल्व कर दिया। Now even I have lost the count कि कितनी बार नेशनल असेंबली Pakistan में डिसॉल्व हो चुकी है और कितनी बार सरकारें बर्खास्त हो चुकी हैं। लेकिन नवाज शरीफ चले गए सुप्रीम कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि नवाज शरीफ को फिर से प्राइम मिनिस्टर बनाया जाए। अब ऐसे में नवाज शरीफ और इशाक खान के बीच में एक डील हो जाती है। इन दोनों की क्रेडिबिलिटी काफ़ी कम हो चुकी थी, तो आर्मी ने इनको कन्विंस किया कि आप दोनों ही अपने पद से इस्तीफा दे दो। तो नवाज शरीफ का ये फंडा था कि अगर मैं डूबूंगा तो तुमको भी लेकर डूबूंगा, तो इन्होंने इशाक खान की प्रेसिडेंसी भी हटवा दी। तो ये खुद भी प्राइम मिनिस्टर के पद से हट जाते हैं और प्रेसिडेंट इशाक खान भी नहीं रहते हैं। इसके बाद आर्मी एक टेम्परेरी इंटरिम गवर्नमेंट अपॉइंट करती है। प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर के पद दोनों खाली हो गए थे, तो वसीम सज्जद को बनाया गया प्रेसिडेंट और मोइन कुरैशी को बनाया गया इंटरिम प्राइम मिनिस्टर। अब मोइन कुरैशी एक वर्ल्ड बैंक ऑफिशियल थे, न्यूयॉर्क सिटी में रह रहे थे उस वक्त, वो आते हैं प्राइम मिनिस्टर का पद संभालते हैं। और मोइन कुरैशी ने Pakistan में रेडिकल फाइनेंशियल चेंजेस लाने की कोशिश करी। Pakistan की इकोनॉमी इस वक्त का काफ़ी खराब हालत में थी, तो इन्होंने आते ही सबसे पहले पाकिस्तानी रूपी को डीवैल्यू करा, करप्ट प्रैक्टिसेस को एक्सपोज किया, जो भी Pakistan सरकार पैसा मांगती थी जिनसे उनको वसूल करने की कोशिश करी। और एक बहुत बड़ी प्रैक्टिस है Pakistan में कि जो भी मेजर पॉलिटिशियंस हैं उनको सरकार ज़मीनें दे देती हैं, हज़ारों बीघा, हज़ारों हेक्टेयर लैंड उनको दे दिया जाता है सिंध जैसे प्रोविंसेस में। इस प्रैक्टिस पर इन्होंने अंकुश लगाने की कोशिश करी, इसे रोकने की कोशिश करी। और कई लोग पैसे अपने देते नहीं थे इलेक्ट्रिसिटी फ़ोन के, वो तक पॉलिटिशियन से वसूलने का काम इन्होंने शुरू कर दिया। तो पीएम कुरैशी ने लैंडेड जेंट्री के खिलाफ एक अटैक किया। अटैक तो क्या कहा, वो एग्रीकल्चर पर उन्होंने एक कर लगा दिया, टैक्स लगा दिया, जिसके कारण जो लैंड ओनिंग लोग हैं वो इनसे नाराज़ हो गए। और इन्होंने एबसेंटी लैंडलॉर्ड्स के खिलाफ भी कार्रवाई करनी शुरू करी। जो भी पैसे छुपे हुए थे लोगों के, हिडन वेल्थ थी, उसको भी उन्होंने निकालने की कोशिश करी। तो इन सब कार्रवाई से Pakistan का रेवेन्यू तो बढ़ा, लेकिन जो डी वैल्यू हो रही थी रुपी की वैल्यू, पाकिस्तानी रुपी की वैल्यू, उसके कारण एसेंशियल कमोडिटीज़ और फ्यूल के प्राइसेस लगातार बढ़ रहे थे। अक्टूबर 1993 में इस टेम्परेरी गवर्नमेंट के बाद चुनाव होते हैं और चुनाव में बेनज़ीर भुट्टो की पीपीपी जीत जाती है। नवाज शरीफ की पीएमएलएन आती है सेकंड और फिर से भुट्टो सरकार बना लेती है in alliance with Junejo's PMLJ। तो वो जो जुनेजो पहले प्राइम मिनिस्टर रह चुके थे जिया उल हक के टाइम पर, उनके सपोर्ट के साथ भुट्टो बना लेती हैं अपनी सरकार। और पीपीपी के ही फारूक लेगारी बन जाते हैं प्रेसिडेंट। लेकिन Pakistan की इकोनॉमी की हालत काफ़ी ख़राब है, इकोनॉमी इज़ वेरी अनस्टेबल.
अब 93 के बाद भुट्टो यूएस प्रेशर में आ जाती हैं कि Pakistan का न्यूक्लियर प्रोग्राम रोका जाए। Pakistan अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम डेवलप कर रहा था और ये भी प्रेशर था कि कश्मीर पर एक सेटलमेंट किया जाए। यूनाइटेड स्टेट्स ने Pakistan को अपने state sponsor of terrorism list में भी डाल दिया था भारत के कहने पर, लेकिन फिर भी Pakistan के लोग यही चाहते थे कि हम कश्मीर पर समझौता नहीं करेंगे और साथ ही साथ न्यूक्लियर प्रोग्राम भी चलना चाहिए। तो यूएस प्रेशर के खिलाफ Pakistan की जनता का सपोर्ट था बेनज़ीर भुट्टो के साथ। लेकिन बेनज़ीर भुट्टो के सामने सबसे बड़ा चैलेंज आया करप्शन चार्जेस के रूप में। बेनज़ीर भुट्टो के हस्बैंड थे आसिफ अली जरदारी। आसिफ अली जरदारी पर यह आरोप थे कि वो हर सरकारी कॉन्ट्रैक्ट में से 10% पैसा ले लेते थे, इसीलिए इनका नाम पड़ गया मिस्टर 10%। आज भी इनको Pakistan में लोग मिस्टर 10% कहते हैं। तो ये मिस्टर 10% जो हैं, इन पर आरोप लगाने वाले कौन थे? इनके खुद के साला जी Murtaza Bhutto. Now Murtaza Bhutto was the son of Zulfikar Ali Bhutto, लेकिन ये एक्टिव पॉलिटिक्स में उस वक्त नहीं थे। इनका जो ऑर्गेनाइजेशन था वो थोड़ा सा हिंसा वाले रास्ते को फॉलो करता था और खुद बेनज़ीर भुट्टो अपनी बहन के प्राइम मिनिस्टरशिप के दौरान इनको टेररिस्ट डेजिग्नेट कर दिया गया था। तो मुर्तज़ा भुट्टो ने खुद अपने brother in law Asif Ali Zardari पर करप्शन चार्जेस लगाए और इस पब्लिक फॉल आउट में या पब्लिक झगड़े में जो भुट्टो की मदर हैं, बेनज़ीर भुट्टो की मदर, उन्होंने अपने बेटे की साइड ली। उन्होंने कहा कि यस, करप्शन यहाँ पर हो रहा है। ऐसे में जो पब्लिक, जो उनके पॉलिटिशियन ऑपोजिशन में थे नवाज शरीफ, उनको तो गोल्डन अपॉर्चुनिटी मिल गई। नवाज शरीफ कहीं से डॉक्यूमेंट्स लेकर आ गए दिखाने के लिए कि देखो कैसे भुट्टो के जो पर्सनल फाइनेंसेस हैं वो बहुत एक्सेस में हैं, और अल्टीमेटली इनकी सरकार पर काफ़ी आरोप इस तरह के लगे और प्राइम मिनिस्टर खुद का नाम आ गया बैंकिंग स्कैंडल में। बेनज़ीर भुट्टो खुद एक बैंकिंग स्कैंडल में आ गई। प्रेसिडेंट जो पीपीपी पार्टी के थे लेघारी, उन पर भी आरोप लगा कि वो भी ज़मीनों की डीलिंग में पैसे कमा रहे हैं। और ये सब जब चल रहा था तब सिंध में शिया सुन्नी सेक्टेरियन कॉन्फ्लिक्ट फिर से बढ़ जाती है। अक्टूबर 1995 में 40 आर्मी ऑफिसर्स को अरेस्ट कर लिया गया बेनज़ीर भुट्टो की सरकार के द्वारा, ये कहकर कि ये सरकार गिराने की कोशिश कर रहे थे। सितंबर 96 में मुर्तज़ा भुट्टो यानी कि प्राइम मिनिस्टर के भाई को पुलिस जाकर गोली मार देती है। उन्हीं के घर के बाहर पुलिस शूटआउट में उनको गोली मार देती है। और ऐसा आज भी अलेज किया जाता है कि आसिफ अली जरदारी ने ये एनकाउंटर करवाया था, क्योंकि आसिफ अली जरदारी मुर्तज़ा भुट्टो के इन आरोपों से काफ़ी नाराज थे। नवंबर 96 में प्रेसिडेंट लेघारी यानी कि खुद अपनी ही पार्टी के प्रेसिडेंट अपनी प्राइम मिनिस्टर को डिसमिस कर देते हैं, तो इन्होंने भुट्टो की सरकार को डिसमिस कर दिया। मिराज खालिद बनते हैं इंटरिम गवर्नमेंट में प्रेसिडेंट, इनको कुछ समय के लिए सरकार का जिम्मा दे दिया गया। उस समय नेशनल इकोनॉमी की हालत और ज़्यादा ख़राब हो गई थी, इंटरनेशनल एक्सपर्ट्स इकोनॉमिस्ट बुलाए गए और लॉ एंड ऑर्डर रिस्टोर करने की भी कोशिश करी गई। लेकिन कुछ ही महीने बाद चुनाव होते हैं और इस बार 97 में नवाज शरीफ की पीएमएलएन फिर से चुनाव जीत जाती है। पीपीपी की हालत इतनी खराब हो गई कि ये टोटल 211, 207 या 211 सीट्स थी उस समय, उसमें से 20 सीटें भी ये नहीं जीत पाए थे।
तो नवाज शरीफ अब प्राइम मिनिस्टर बनते हैं तो इन्होंने दो बड़े अमेंडमेंट्स करवाए। पहला था थर्टींथ अमेंडमेंट, इसके तहत अब प्रेसिडेंट के पास ये पावर नहीं होगा कि वो सरकार को डिसमिस कर सके एट हिज ओन डिस्क्रिशन। तो अभी तक कई बार आपने देखा कि प्रेसिडेंट सरकारों को डिसमिस कर देते थे, लेकिन अब थर्टीन अमेंडमेंट के बाद ये पॉसिबल नहीं था। फोर्टीन अमेंडमेंट में नवाज शरीफ ने ये कोशिश करी कि पार्टी के मेंबर्स पार्टी के अगेंस्ट जाके वोटिंग ना कर सके, हालांकि ये सुप्रीम कोर्ट ने वहां पर स्ट्राइक डाउन कर दिया था। तो अब प्राइम मिनिस्टर और सुप्रीम कोर्ट के बीच में एक टकरार होती है। नवाज शरीफ ने सुप्रीम कोर्ट को साइज डाउन करने की कोशिश करी, सत्रह से बारह जज करने की वहां पर कोशिश करी। Pakistan की जो बार है यानी कि वकीलों की जो कम्युनिटी है, उनको ये बात सही नहीं लगी। उन्होंने नवाज शरीफ को ही मेंबर ऑफ पार्लियामेंट से डिस्क्वालीफाई करवाने की कोशिश करनी स्टार्ट कर दी। सत्तानवे में प्रेसिडेंट लेघारी को पद से हटा दिया गया, he was forced to resign, और नवाज शरीफ के पास इतना पावर आ गया कि वो chief justice of supreme court को अपने पद से हटाने में सफल रहे। लेकिन इस बीच सिंध में और नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस में लगातार एथनिक कॉन्फ्लिक्ट बढ़ती जा रही थी, ट्राइबल स्ट्रगल बढ़ता जा रहा था। बलूचिस्तान में बलूचिस्तान को ऑटोनॉमी चाहिए थी और Pakistan की इकोनॉमी की हालत तो खराब ही थी, फॉरेन डेट लगातार बढ़ता जा रहा था। 1998 में Pakistan ने फाइनली अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम को ख़त्म करते हुए न्यूक्लियर डिवाइसेस डेटोनेट किए, यानी कि जो इतना लंबा इनका प्रोग्राम चला था वो फाइनली सफल रहा। तो भारत के टेस्ट के कुछ ही दिन बाद Pakistan ने भी अपना न्यूक्लियर टेस्ट किया और जो देश Pakistan की इकोनॉमी को सही करने में मदद कर रहे थे उन्होंने अपनी फंडिंग रोक दी because of the nuclear test. लेकिन इन न्यूक्लियर टेस्ट के बाद Pakistan के कई लोग खुश भी नहीं थे। उन्होंने कहा जब हमारे पास खाने को पैसा नहीं है, इकोनॉमी की इतनी हालत ख़राब है, तो हम न्यूक्लियर टेस्ट क्यों कर रहे हैं। लेकिन नवाज शरीफ को ये सब प्रोटेस्ट पसंद नहीं आया। अल्टीमेटली नवाज शरीफ ने इमरजेंसी प्रोक्लेम कर दी और उससे उनके पास पावर क्या आ गया कि ऑर्डिनेंस और स्पेशल डिक्री से रूल कर सकते हो, आपको पार्लियामेंट की आवश्यकता नहीं है। इसी बीच नवाज शरीफ ने अपने ऑर्थोडॉक्स इस्लामिक ग्रुप्स के साथ जो गठबंधन है उसको और ज़्यादा सुदृढ़ किया और नए इस्लामिक लॉज लाए, जैसे कि एडल्ट्री की जो पनिशमेंट है अब वो शरीयत के अकॉर्डिंग होने लगी। Pakistan का जो फेडरल शरीयत कोर्ट था जिसे जिया उल हक ने शुरू किया था उसको और ज़्यादा पावर्स दे दिए गए इस्लामिक जस्टिस को लागू करने के लिए। तो शरीफ का बिहेवियर अब एक तानाशाह की तरह होता जा रहा था और इससे लोकल और प्रोविंशियल नेता खुश नहीं थे, उनके खिलाफ भी अब अगेन आवाज़ें उठनी शुरू हो गई थी और नवाज शरीफ अपने पेट प्रोजेक्ट्स पर करोड़ों रुपए खर्च कर रहे थे। ऐसे में Pakistan के army chief of staff general Jahangir Karamat ने सरकार की बुराई करी, सरकार को क्रिटिसाइज किया कि सरकार सब कुछ ठीक से नहीं कर रही है। लेकिन इस क्रिटिसिज्म के बाद नवाज शरीफ ने तुरंत जनरल करामात को रिटायर करवा दिया और उनकी जगह जनरल परवेज मुशर्रफ को चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनाया। तो जनरल परवेज मुशर्रफ को लेकर आने वाले खुद कौन थे? नवाज शरीफ, अक्टूबर 1998 में, और एक साल बाद इन्होंने इनका तख्ता पलट कर दिया। तो तख्ता पलट के पीछे मेन रीज़न ये था कि भारत के साथ लड़ाई शुरू हो गई थी, कारगिल युद्ध शुरू हुआ था 99 की गर्मियों में। नवाज शरीफ को वॉशिंगटन जाकर पब्लिकली ह्यूमिलिएट होते हुए ये कहना पड़ा था बिल क्लिंटन के दबाव में आकर कि हाँ हम अपने ट्रूप्स को वापस खींच लेंगे। उसके पहले Pakistan मानने को तैयार नहीं था कि हमारे सैनिक उस एरिया में हैं, लेकिन Pakistan की आर्मी ने अपने बॉस के ऑर्डर को मानने से मना कर दिया। इन्होंने कहा कि हम इस वक्त एक पॉजिटिव पोजीशन पर हैं और हम इसे नहीं छोड़ना चाहते। तो जनरल मुशर्रफ की जो आर्मी थी उन्होंने रिट्रीट करने से मना कर दिया, लेकिन अल्टीमेटली Pakistan की इस लड़ाई में हार होती है। अब लड़ाई खत्म होने के कुछ ही महीने बाद नवाज शरीफ ने जनरल मुशर्रफ को आर्मी जनरल पद से हटाने की कोशिश करी, क्योंकि मुशर्रफ ने उनका कहना नहीं माना था कारगिल युद्ध के समय। तो मुशर्रफ देश के बाहर गए हुए थे एक दिन के लिए और उसी दिन उनको हटाने की कोशिश करी, लेकिन जो मुशर्रफ के साथ वाले जनरल्स थे उन्होंने इस प्लान को कैंसिल करवा दिया और उल्टा नवाज शरीफ का तख्ता पलट कर दिया। और उसी दिन सेम डे मुशर्रफ लौट कर आते हैं Pakistan और ये घोषणा कर देते हैं कि शरीफ गवर्नमेंट को मैं बर्खास्त कर रहा हूँ और Pakistan में अब ये कॉन्स्टिट्यूशन सस्पेंड हो जाएगा। अब नया कॉन्स्टिट्यूशन देखेंगे, कभी आएगा तो ठीक है, नहीं तो नहीं, अभी जो करंट कॉन्स्टिट्यूशन है उसको तो हम सस्पेंड कर रहे हैं। और जितने भी नेशनल और प्रोविंशियल लेजिस्लेचर थे इनको भी सबको सस्पेंड कर दिया गया और नवाज शरीफ पूरी तरह से तानाशाह बन गए। He had absolute power in Pakistan. General Musharraf ने खुद के लिए एक नया पोस्ट क्रिएट किया। इन्होंने अपने आप को कहा चीफ एग्जीक्यूटिव। एक चीफ एग्जीक्यूटिव सेक्रेटरीट भी बनाया गया, उसको काफ़ी पावरफुल बनाया गया। मुशर्रफ के पास कंप्लीट पावर आ चुका था। वो प्रेसिडेंट नहीं थे, लेकिन चीफ एग्जीक्यूटिव होने के नाते उन्होंने सारी पावर अपने हाथ में ले ली और जितने भी इंपॉर्टेंट पोजीशंस हैं, कैबिनेट मिनिस्टर्स के जो काम होते हैं, वो सब मिलिट्री ऑफिसर्स को वहाँ अपॉइंट कर दिया गया। तो बेसिकली अब Pakistan की आर्मी एक तरह से सरकार को चला रही थी और जो प्रेसिडेंट थे मोहम्मद रफ़ीक तरार, उनको कंटिन्यू रखा, डेढ़ साल तक उनको रखा, लेकिन उनको भी ये कह दिया गया कि चीफ एग्जीक्यूटिव की एडवाइस पर ही आप कोई भी निर्णय ले सकते हो, उसके अलावा नहीं ले सकते। कोर्ट्स को भी ये कह दिया गया कि अगर चीफ एग्जीक्यूटिव के ऑफिस से कोई निर्णय आया है तो उसमें किसी प्रकार का जुडिशियल इंटरवेंशन नहीं होगा। तो यानी कि chief executive is all powerful. Nawaz Sharif के साथ क्या हुआ? नवाज शरीफ के खिलाफ उनको जेल में डाला गया, उनके खिलाफ मुकदमे चले, उनको गिल्टी भी पाया गया, बहुत लंबी जेल की सजा हुई, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय प्रेशर आया, सऊदी अरेबिया की तरफ से भी प्रेशर आया और फाइनली इन्हें जेल से छोड़ दिया गया। और ये आपस में एक सहमति बन गई कि नवाज शरीफ 10 साल तक बाहर ही रहेंगे, Pakistan लौटकर नहीं आएंगे। तो नवाज शरीफ बहुत लंबे टाइम तक सऊदी अरेबिया थे और ये सिचुएशन एग्जैक्टली रिवर्स हो गई 10 साल बाद। उसके बाद मुशर्रफ चले गए सऊदी अरेबिया और लंदन वगैरह रहे बहुत सालों तक। अब Pakistan में जो ये सब घटनाक्रम हुआ था ये दुनिया को इतना सही नहीं लगा, क्योंकि एक कू था, कूडेटा हुआ है और इसका असर देखने को भी मिला था यूएस के साथ जो संबंध थे उन पर। बिल क्लिंटन मार्च 2000 में साउथ एशिया आए थे, भारत आए, बांग्लादेश आए, लेकिन Pakistan में सिर्फ कुछ घंटे रुके थे। भारत में कुछ दिन रुके थे, Pakistan में चंद घंटे रुके थे।
तो यूएस कंटिन्यूअसली Pakistan पर दबाव बना रहा था कि ये जो आपकी न्यूक्लियर आर्म्स रेस है इसको खत्म करो, लेकिन Pakistan उसको खत्म करने को तैयार नहीं था, भारत भी नहीं था, और Pakistan और यूएस के जो रिश्ते हैं वो काफ़ी तनावपूर्ण हो चले थे। 2001 जून में राष्ट्रपति राफिक तरार को प्रेसिडेंट के पद से ज़बरदस्ती हटवा दिया गया और मुशर्रफ अब चीफ एग्जीक्यूटिव की जगह प्रेसिडेंट बन जाते हैं। तो यानी कि अब आर्मी जनरल के रूप में नहीं बल्कि वो एक प्रॉपर प्रेसिडेंट के रूप में देश को गवर्न कर रहे थे। जुलाई 2001 में आगरा समिट होती है भारत और Pakistan के बीच में। प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी और मुशर्रफ मिलते हैं, बैठते हैं, लेकिन कश्मीर पर कोई भी डिसीजन नहीं हो पाता है, वार्ता फेल हो जाती है। मुशर्रफ अपनी विजिट को शॉर्ट करके तुरंत Pakistan के लिए फिर से रवाना हो जाते हैं। 2001 सितंबर में वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर अटैक हुआ और 9/11 ने दुनिया बदल कर रख दी, Pakistan की भी और यूएसए की भी, क्योंकि Pakistan पर अब तक बहुत सारा दबाव था यूएस की ओर से। लेकिन अब क्या होता है कि अफगानिस्तान में लड़ाई लड़ने के लिए Pakistan की जरूरत है। 1971 के बांग्लादेश लिबरेशन वॉर के बाद Pakistan की आर्मी ने अपना कैरेक्टर काफी चेंज कर लिया था। जनरल जिया उल हक के समय इस्लामाइजेशन का जो प्रोग्राम शुरू हुआ था उसे नवाज शरीफ ने बहुत लंबे समय तक कंटिन्यू रखा और पाकिस्तानी आर्मी अपने गोल्स को रिलीजियस टर्म्स में डिफाइन करने लग गई थी। अब जनरल मुशर्रफ एक बहुत लॉन्ग टर्म प्लानर थे Pakistan आर्मी के और इन्होंने कश्मीर में मिलिटेंट मूवमेंट्स को सपोर्ट किया था। आईएसआई और पाकिस्तानी आर्मी लगातार जिहादी ग्रुप्स को सपोर्ट कर रहे थे सोवियत फोर्सेस से लड़ने के लिए एटीज़ और नाइन्टीज़ में, और अब वही ग्रुप्स कश्मीर भेजे जा रहे थे इंडियन आर्मी के खिलाफ, इंडियन गवर्नमेंट के खिलाफ हमले करने के लिए। सोवियत ट्रूप्स के जाले जाने के बाद अफगानिस्तान में तालिबान को सपोर्ट किया था Pakistan ने, और मकसद ये था कि तालिबान के मदद से अफगानिस्तान की पॉलिटिक्स पर अपनी पकड़ बनाई जा सके। Pakistan का हमेशा से ये टारगेट रहा है कि अफगानिस्तान में जो भी सरकार हो वो Pakistan द्वारा चलाई जाए या Pakistan की पपेट गवर्नमेंट हो, और तालिबान के समय में ऐसा था। पपेट गवर्नमेंट नहीं कह सकते उसको, लेकिन काफी हद तक तालिबान को सपोर्ट Pakistan से ही मिलता था। 9/11 के बाद सब कुछ बदल गया। 9/11 के बाद यूएस ने एक तरह से अल्टीमेटम दे दिया Pakistan को कि या तो तालिबान को सपोर्ट करो या फिर हमारे साथ हमारा सपोर्ट करो। तो बहुत ज़्यादा प्रेशर था, अल्टीमेटली Pakistan चोज यूएसए। तो ये जो मुजाहिदीन थे जिनको अमेरिका की फिल्में सेलिब्रेट किया करती थी नाइनटीन एटीज़ में, अगर आपने रैम्बो 3 देखी है तो उसके लास्ट में ये मैसेज आता है, brave, this film is dedicated to the brave Mujahideen fighters of Afghanistan. लेकिन 2001 में इन्हीं मुजाहिदीन फाइटर्स के खिलाफ अमेरिका ने जंग छेड़ दी और जो व्यक्ति रोड टू पीस बना रहा था ओसामा बिन लादेन, वो अब most wanted terrorist number 1 बन चुका था। तो फाइनली मुशर्रफ ने यूएस के साथ हाथ मिला लिया, कोएलिशन के साथ, और अफगानिस्तान में जो अटैक हुआ, अफगानिस्तान में जो लड़ाई छिड़ी, इसमें यूएस का पूरा साथ दिया। तो इससे Pakistan में जो इस्लामिक कंजर्वेटिव्स थे वो बहुत नाराज हो गए। उन्होंने कहा कि हम तो तालिबान को सपोर्ट कर रहे थे कल तक, अचानक आज क्या हो गया कि आप यूएस का साथ दे रहे हैं। और यही नहीं, सरकार के इस फैसले से नाराज होकर कई पाकिस्तानी लोग बॉर्डर क्रॉस करके अफगानिस्तान चले गए अमेरिका की आर्मी के खिलाफ लड़ाई लड़ने।
उधर यूएस एरियल बॉम्बिंग कैंपेन शुरू कर चुका था अफगानिस्तान में, तो इसके कारण जो इस्लामिक मिलिटेंट्स थे वो छुपने के लिए अफगानिस्तान से क्रॉस ओवर करके फिर से Pakistan आ रहे थे और उन्हें Pakistan में रिफ्यूज मिल रहा था फेडरली एडमिनिस्ट्रेड ट्राइबल एरियाज में। एक्चुअली इन ट्राइबल एरियाज में Pakistan की गवर्नमेंट का इतना प्रेजेंस है ही नहीं, ये मोस्टली ऑटोनॉमस एरियाज हैं। यहाँ पर जो पुरानी इनकी ट्राइबल काउंसिल्स हैं वही रूल करती थी। खास करके जो ये वजीरिस्तान वाला एरिया है, यहाँ पर ये जो, ये वाला जो बॉर्डर एरिया है अफगानिस्तान के साथ, यहाँ पर Pakistan की सरकार का कोई कंट्रोल नहीं था। तो इस एरिया में ये सारे लोग आकर छुपकर रहने लगे और बहुत सारे मुस्लिम रिक्रूट्स फाटा पहुंचने लगे और वहां से अफगानिस्तान या अन्य देशों की तरफ जाने लगे। तो मुशर्रफ सरकार पर बहुत ही प्रेशर था यूएस गवर्नमेंट का कि इस मतलब जिहादी हाइड आउट पर आप अटैक करो और यहाँ से इनको मार भगाओ, क्योंकि अफगानिस्तान में तो यूएस आर्मी अटैक कर रही थी, पर यूएस आर्मी Pakistan में घुसकर उस वक्त अटैक नहीं कर रही थी। तो Pakistan की खुद की मिलिट्री ने अपने ही देश में वजीरिस्तान नाम के इस एरिया में एक बहुत बड़ा आर्मी कैंपेन लॉन्च किया इन मिलिटेंट्स को भगाने के लिए जो अफगानिस्तान से भागकर आए थे छिपने के लिए Pakistan में। लेकिन गवर्नमेंट फोर्सेस को बहुत रेजिस्टेंस मिला क्योंकि ये पश्तून या पख्तून डोमिनेटेड इलाका है और हिस्टोरिकली यहाँ पर सरकारें और आर्मी या पुलिस नहीं जाती थी। जो सैनिक लड़ भी रहे थे वो आ, कई सैनिकों ने तो मना कर दिया था Pakistan की आर्मी वालों ने कि हम नहीं लड़ेंगे, या लड़ भी रहे थे तो बहुत कम एंथुजियाज्म दिखा रहे थे। लेकिन फिर भी जनरल मुशर्रफ ने इस कैंपेन को पूरा पुश थ्रू किया और कोशिश यही रही कि अमेरिका का जो प्रेशर है उसको कम करने की कोशिश करी जाए। मुशर्रफ ने कई आर्मी ऑफिसर्स को डिसमिस भी किया जो तालिबान के प्रति सिंपैथी रखते थे, और कई फॉरेन जिहादी जिहादियों को अरेस्ट भी किया गया Pakistan की सरकार के द्वारा और उनको यूएस गवर्नमेंट को भी दे दिया गया। इतना कुछ करने के बावजूद यूएस की सरकार Pakistan से खुश नहीं थी। हमेशा Pakistan पर यह आरोप लगाती रहती थी यूएस गवर्नमेंट कि Pakistan इतना नहीं कर रहा है जितना वो कर सकता है, they are not doing enough to contain the terrorist threat. 2002 में मुशर्रफ ने एक रेफरेंडम कराया कि क्या मेरे को पाँच साल और प्रेसिडेंट रहना चाहिए, तो इस पोल में लोगों ने कहा हाँ बिल्कुल आप प्रेसिडेंट रहिए पाँच साल। और जो कॉन्स्टिट्यूशन मुशर्रफ ने हटा दिया था, कॉन्स्टिट्यूशन को डिसमिस कर दिया था, उसको फिर से रीइंस्टेट किया गया, लेकिन इस बार इसमें मॉडिफिकेशंस थे। तो पहले जहां नवाज शरीफ के टाइम पर प्रेसिडेंट के पावर्स को कम किया गया था, तो अब जनरल मुशर्रफ ने प्रेसिडेंट के पावर्स को बढ़ा दिया और दोनों हाउसेज में जो नंबर ऑफ मेंबर्स हैं उनको भी बढ़ा दिया गया और पार्लियामेंट्री इलेक्शंस करवाए अक्टूबर 2002 में। पीएमएल क्यू, Pakistan मुस्लिम लीग क्यू, जो कि मुशर्रफ की अडॉप्टेड पार्टी बन चुकी थी, उसके मैक्सिमम सीट्स आए इस चुनाव में और उसने कोएलिशन गवर्नमेंट बना ली। तो कहने को इलेक्टेड, डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड सरकार थी Pakistan में, लेकिन एक्चुअल पावर सारा जनरल परवेज मुशर्रफ के हाथ में था and he was the president. तो सारा पावर किसके हाथ में था? मुशर्रफ के हाथ में।
लेकिन मुशर्रफ के खिलाफ एक कोएलिशन बनने लगा था रिलीजियस पार्टीज का। इनका नाम था मुत्ताहिदा मजलिस ए अमल, एमएमए। ये एमएमए जो है इसमें बहुत सारे रिलीजियस कंजर्वेटिव पार्टीज थी और इनको पार्लियामेंट में कुछ सीटें मिलनी शुरू हो गई थी। ये मुशर्रफ के उस प्लान के बिल्कुल खिलाफ थे जहां पर यूएसए को सपोर्ट किया जा रहा था और इस्लामिस्ट ग्रुप्स के खिलाफ Pakistan की आर्मी कार्रवाई कर रही थी, इसके खिलाफ एमएमए था। नॉर्थ वेस्टर्न फ्रंटियर प्रोविंस में ये पावर में आ गए और उसके बाद इन्होंने ओपनली आर्मी के एक्शंस को वजीरिस्तान में चैलेंज किया था। अब मुशर्रफ की गवर्नमेंट रिलीजियस एक्सट्रीमिज्म से लड़ रही थी अपने घर में तो, लेकिन कश्मीर में रिलीजियस एक्सट्रीमिज्म को बढ़ावा दे रहे थे। तो खुद Pakistan में बॉम्ब ब्लास्ट हो रहे थे, टेररिज्म की घटनाएं हो रही थी, लेकिन Pakistan की आईएसआई और आर्मी कंटिन्यूसली कश्मीर के एरिया में इस्लामिस्ट वायलेंस को बढ़ावा दे रही थी। उधर कश्मीर में एलओसी पर नवंबर 2003 में काफ़ी ज़बरदस्त फाइटिंग हुई, लेकिन उसके बाद अनएक्सपेक्टेडली किसी ने अनुमान नहीं लगाया था कि Pakistan unilaterally cease fire declare कर देगा। तो Pakistan ने 2003 में सीज फायर डिक्लेयर किया। हालांकि नेगोशिएशंस हुई थी भारत के साथ भी और अच्छा है कि सीज फायर उस वक्त रहा, लेकिन आज भी सीज फायर वायलेशन चलते रहते हैं। लेकिन जैसे ही भारत के साथ ये सीज फायर डील साइन हुई, परवेज मुशर्रफ से ये खुद इस्लामिक टेररिस्ट नाराज हो गए और मुशर्रफ की जान पर दो बार हमले किए गए। दो असैसिनेशन अटेम्प्ट्स हुए मुशर्रफ पर दो महीने में। उधर political और रिलीजियस वायलेंस बढ़ता जा रहा था। शिया और सुन्नी के बीच की जो सेक्टेरियन कॉन्फ्लिक्ट है वो देश भर में बढ़ रही थी। इसको परवेज मुशर्रफ या फिर नवाज शरीफ या फिर जनरल बेनज़ीर भुट्टो कोई भी कंट्रोल नहीं कर पाया था। दिसंबर 2003 में 17 अमेंडमेंट पास करवाया गया मुशर्रफ के द्वारा। इसमें ये पावर दी गई प्रेसिडेंट को कि कभी भी प्राइम मिनिस्टर को बर्खास्त किया जा सकता है, नेशनल असेंबली को कभी भी डिसॉल्व किया जा सकता है, प्रोविंशियल गवर्नर्स को कभी भी अपॉइंट किया जा सकता है और चीफ ऑफ आर्म्ड फोर्सेस को भी प्रेसिडेंट अपॉइंट कर सकता है। कुल मिलाकर प्राइम मिनिस्टर के हाथ से सारी पावर लेकर प्रेसिडेंट के हाथ में दे दी गई। 2004 में शौकत अजीज को प्राइम मिनिस्टर बनाया गया। He was a former banker and minister of finance. लेकिन मुशर्रफ के पास एक्चुअल सारा पावर था। मुशर्रफ ने यह भी मना कर दिया कि मैं आर्मी चीफ के पद से भी रिटायर नहीं होऊंगा, जबकि उनके political ओपोनेंट्स कह रहे थे कि अगर राष्ट्रपति बने हो तो कम से कम आर्मी के जनरल तो मत बनो, दोनों पोस्ट एक साथ कैसे रख सकते हो। एमएमए कंटिन्यूअसली मुशर्रफ को क्रिटिसाइज कर रहे थे because Musharraf was trying to secularise Pakistan according to MMA. इसी समय Pakistan में सुसाइड बॉम्बिंग्स और अन्य जगहों पर भी बॉम्बिंग्स बढ़ती जा रही थी। अक्टूबर 2005 में कश्मीर में एक भूकंप आता है जिसके रिलीफ एफर्ट्स में Pakistan सरकार काफ़ी हद तक फेल रही थी। 2007 में जनरल मुशर्रफ री इलेक्शन में प्रेसिडेंट बनने की कोशिश करते हैं। फाइनली वो चुनाव के रास्ते से प्रेसिडेंट बनना चाह रहे हैं, लेकिन he still the head of the military, तो इसीलिए ऑपोजिशन पार्टीज पर आपत्ति उठाती हैं और ये कहती हैं कि एक व्यक्ति आर्मी चीफ और साथ ही साथ प्रेसिडेंट भी कैसे हो सकता है। Pakistan सुप्रीम कोर्ट पहुंचा जाता है इस मामले में, लेकिन मुशर्रफ क्या करते हैं कि Pakistan सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस इफ्तिकार मोहम्मद चौधरी को ही डिसमिस कर देते हैं। वो सोचते हैं कि मेरे अगेंस्ट फैसला है, उससे पहले ही चीफ जस्टिस को डिसमिस कर दो।
2007 में सुप्रीम कोर्ट अपने खुद के चीफ जस्टिस के डिसमिसल को ओवरटर्न कर देता है और चौधरी इफ्तिकार को री इंस्टेट कर दिया जाता है। अक्टूबर के महीने में एक इलेक्टोरल कॉलेज जिसमें पार्लियामेंट के और प्रोविंशियल लेजिस्लेचर्स के मेंबर थे, वो मुशर्रफ को चुनते हैं as president for five years. तो अगले पाँच साल के लिए मुशर्रफ अपने आप को चुना हुआ राष्ट्रपति कह सकते हैं। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने मुशर्रफ के राष्ट्रपति बनने के अनाउंसमेंट को रोक के रखा क्योंकि उसको रिव्यू करना था कि क्या ये कॉन्स्टिट्यूशनली सही है या नहीं। इससे बचने के लिए मुशर्रफ ने पहले ही स्टेट ऑफ इमरजेंसी डिक्लेयर कर दी और इमरजेंसी के दौरान कॉन्स्टिट्यूशन को फिर से सस्पेंड कर दिया गया। तो पहले तो कॉन्स्टिट्यूशन लाए थे, फिर से सस्पेंड कर देते हैं और सुप्रीम कोर्ट के मेंबर्स इंक्लूडिंग जस्टिस चौधरी को डिसमिस कर दिया गया, मीडिया को फ्रीली काम करने से मना कर दिया गया, मीडिया ऑर्गेनाइजेशंस को कर्टेल किया गया। लेट नवंबर 2007 में सुप्रीम कोर्ट फिर से रिकॉन्स्टिट्यूट किया जाता है और इस बार उसमें मुशर्रफ के फेवरेट लोग बिठा दिए जाते हैं और ये लोग जनरल मुशर्रफ का इलेक्शन सर्टिफाई कर देते हैं कि इनका जो री इलेक्शन है वो बिल्कुल सही हुआ है। तो मुशर्रफ अब फाइनली फिर से राष्ट्रपति की शपथ लेते हैं एज अ सिविलियन, क्योंकि इस बार ये अपना मिलिट्री पद त्याग देते हैं और कहते हैं कि अब मैं तो प्रॉपरली चुनकर आया हूँ, कोर्ट ने भी ठप्पा लगा दिया है। हालांकि जजेस मैंने सारे चेंज कर दिए थे, लेकिन कोर्ट ने मेरा प्रेसिडेंसी पर ठप्पा लगा दिया है। अब 2007 के अंत में Pakistan में चुनाव की घोषणा होती है। तो अभी तक नवाज शरीफ और बेनजीर भुट्टो जो सालों से Pakistan में नहीं रह रहे थे, दोनों एग्जाइल में थे। बेनजीर भुट्टो मोस्टली लंदन रहा करती थी और नवाज शरीफ लंदन और सऊदी अरेबिया रहा करते थे। तो दोनों ने तय किया कि हम वापस आएंगे, दोनों मिलकर जनरल मुशर्रफ के खिलाफ चुनाव लड़ेंगे। तो इन्होंने दिसंबर 2007 में चुनाव के लिए कैंपेन शुरू कर दिया। जनवरी 2008 में चुनाव होने वाले थे, लेकिन इसी कैंपेनिंग के दौरान बेनज़ीर भुट्टो की एक रैली में बॉम्ब ब्लास्ट होता है और बेनज़ीर भुट्टो को मार दिया जाता है। उसके बाद देश में कई जगह दंगे भी होते हैं, इमरजेंसी फिर से री इम्पोज कर दी जाती है और चुनाव एक महीने पोस्टपोन हो जाते हैं। इस चुनाव में जनरल परवेज मुशर्रफ की पार्टी पीएमएलक्यू की हार होती है और बेनज़ीर भुट्टो की पार्टी पीपीपी चुनाव जीतती है, लेकिन इनके पास एब्सोल्यूट मेजॉरिटी नहीं आई, तो नवाज शरीफ की पार्टी पीएमएलएन के साथ मिलकर ये कोएलिशन सरकार बनाने का निर्णय लेते हैं। पीपीपी के यूसुफ रजा गिलानी को प्राइम मिनिस्टर डिक्लेयर किया जाता है, लेकिन अगस्त आते आते परवेज मुशर्रफ जो अभी तक प्रेसिडेंट हैं उनके खिलाफ इंपीचमेंट चार्जेस लाए जाते हैं कि इस व्यक्ति को तो राष्ट्रपति के पद से हटाया जाएगा, लेकिन मुशर्रफ खुद ही रिजाइन कर देते हैं और बोलते हैं कि मेरे को नहीं रहना राष्ट्रपति। मुशर्रफ ने बाद में एक बार एक इंटरव्यू में कहा था कि मैं अपना रोल ऐसे देखता था कि जब Pakistan में स्टेबिलिटी आ जाए तो मैं खुद रिजाइन कर दूंगा, और वही मैंने किया, ऐसा जनरल परवेज मुशर्रफ ने एक बार इंटरव्यू में कहा था। लेकिन परवेज मुशर्रफ अभी तक प्रेसिडेंट बने हुए थे, चुनाव हो गए थे, नया राष्ट्र प्रधानमंत्री बन चुका था, लेकिन राष्ट्रपति कौन था? परवेज मुशर्रफ। तो अगस्त 2008 में ये नई सरकार तय करती है कि मुशर्रफ यानी प्रेसिडेंट के खिलाफ इंपीचमेंट चार्ज लाया जाएगा, इन्हें अपने पद से हटाने की कार्रवाई करी जाएगी। लेकिन मुशर्रफ ये कार्रवाई होने से पहले खुद ही रिजाइन कर देते हैं। दूसरी ओर नवाज शरीफ और पीपीपी के बीच में कुछ तनातनी हो गई, तो इसीलिए नवाज शरीफ इस कोएलिशन से बाहर आ गए। अब मुशर्रफ प्रेसिडेंट नहीं है तो प्रेसिडेंट कौन बनाया गया? आसिफ अली जरदारी। तो पीपीपी की पार्टी के जो मिस्टर टेन परसेंट थे Asif Ali Zardari, he is made the president. और प्राइम मिनिस्टर कौन है? यूसुफ रजा गिलानी। नवंबर 2008 में मुंबई शहर पर एक बहुत बड़ा टेररिस्ट अटैक होता है और इसके बाद से Pakistan और इंडिया के रिलेशंस काफ़ी लो पॉइंट पर आ जाते हैं। 2009 आते आते आसिफ अली जरदारी और नवाज शरीफ के बीच में प्रॉब्लम्स बढ़ती जाती हैं। Pakistan का सुप्रीम कोर्ट नवाज शरीफ के भाई शहबाज शरीफ को चीफ मिनिस्टर के पद से डिस्क्वालीफाई कर देता है। पंजाब के चीफ मिनिस्टर थे उनके छोटे भाई शहबाज शरीफ। और साथ ही साथ नवाज शरीफ पर एक बैन लगा हुआ था कि वो कोई political ऑफिस होल्ड नहीं कर सकते, उस बैन को अपहोल्ड किया गया। ये क्यों लगा था बैन इन पर? 2000 में जब उन पर मुकदमा चला था उस समय का ये बैन था। मार्च 2009 में नवाज शरीफ अपने आप को हाउस अरेस्ट होने से बचा लेते हैं, निकल जाते हैं, हाउस अरेस्ट में नहीं जाते हैं। और अब उन पर काफ़ी political प्रेशर है, यानी कि नवाज शरीफ का political प्रेशर है सरकार पर। तो government chief justice Iftikhar Chaudhry को रीइंस्टेट करती है और भी कई सारे सुप्रीम कोर्ट जजेस जिनको मुशर्रफ ने हटा दिया था उनको रीइंस्टेट किया जाता है। जरदारी को लगता है कि चौधरी को नहीं आना चाहिए था, क्योंकि आसिफ अली जरदारी को भी तो एमनेस्टी मिली हुई थी। मुशर्रफ के समय आसिफ अली जरदारी पर कोई मुकदमे नहीं चले थे, लेकिन इनको ऐसा लगता है कि अगर जस्टिस चौधरी आ गए तो मेरे खिलाफ भी मुकदमा खोल दिया जाएगा और मैं तो प्रेसिडेंट हूं। शहबाज शरीफ को पंजाब मुख्यमंत्री फिर से बना दिया गया और शरीफ का जो बैन था वो हटा दिया गया इस नए सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। 2009 में US president Barack Obama Pakistan के एरियाज में ड्रोन अटैक शुरू कर देते हैं। तो अफगानिस्तान के ट्राइबल एरियाज में तो ड्रोन अटैक होते ही थे, Pakistan के फेडरली एडमिनिस्ट्रेटेड ट्राइबल एरियाज में ड्रोन अटैक शुरू कर दिए जाते हैं और इससे Pakistan के अंदर एक पब्लिक आउटरीच हो जाता है कि कोई और देश हमारे देश में आकर बमबारी कर रहा है और हमारी सरकार उसको सपोर्ट कर रही है, ऐसे कैसे हो सकता है। 2010 में इंडस नदी में फ्लड्स आते हैं, 1500 लोगों की यहाँ मृत्यु होती है और बहुत डैमेज होता है एग्रीकल्चर और इंफ्रास्ट्रक्चर को। 2011 में Pakistan में रिलीजियस टेंशन्स काफ़ी बढ़ जाती हैं। सलमान तासीर जो पीपीपी के एक लीडर थे उनकी हत्या कर दी जाती है क्योंकि उन्होंने ब्लास्फेमी लॉ को कंडेम किया था। Pakistan में आप कुरान या प्रॉफिट मोहम्मद के खिलाफ कुछ नहीं बोल सकते, अगर ऐसा करते हैं तो ब्लास्फेमी लॉ के तहत आप पर कार्रवाई करी जाएगी। सलमान तासीर जो एक political लीडर थे उन्होंने कहा था कि ये कानून चेंज होना चाहिए क्योंकि इसका मिसयूज होता है और उनको गोली मार कर उनकी हत्या कर दी गई। तो इससे Pakistan के अंदर ये डर बैठ गया कि जो प्रोग्रेसिव लीडर्स हैं उनको रिलीजियस कंजर्वेटिव्स के द्वारा डराया जा रहा है और उनको बोलने से रोका जाएगा। मई 2011 में ओसामा बिन लादेन को यूएस मिलिट्री ऑपरेशन के तहत मारा जाता है Pakistan में। क्या आप मुझे उस मिलिट्री ऑपरेशन का नाम बता सकते हो? अगर पता है तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखना। दुनिया को हैरानी ये हुई कि ओसामा बिन लादेन Pakistan की मिलिट्री एकेडमी से कुछ किलोमीटर की दूरी पर रह रहा था।
2013 में फिर से आम चुनाव होते हैं और ये पहली बार ऐसा हुआ था कि Pakistan में डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड सरकार ने पांच साल पूरे किए हों। तो 2008 में चुनाव हुए थे और उन चुनावों में जो सरकार बनी थी उसने अपना पूरा कार्यकाल किया, फाइव इयर्स का टर्म कंप्लीट किया और ऐसा पहली बार हुआ था Pakistan की हिस्ट्री में साठ पैंसठ सालों में कि किसी सरकार ने पांच साल पूरे किए हों। 2013 में नवाज शरीफ फिर से चुनाव जीत जाते हैं, पीपीपी गवर्नमेंट हार जाती है क्योंकि Pakistan की इकोनॉमी की खराब है हालत और Pakistan की इकोनॉमी पिछले तीस सालों से खराब ही चल रही है, बार बार ये जिक्र मैं कर रहा हूँ। नवाज शरीफ अपना थर्ड टर्म स्टार्ट करते हैं एज अ प्राइम मिनिस्टर। इस बार अपने आप को ये एक पॉपुलर रिफॉर्मर की तरह बताते हैं। इस बार अब वो उनकी हार्ड लाइन कंजर्वेटिव वाली छवि नहीं है। तीसरे टर्म में ही he wants to portray himself as a popular reformer. Economy भी काफ़ी सुधरी इस समय, इनका जो कार्यकाल था, ग्रोथ रेट बढ़ी, रूपी स्टेबल हुआ, इन्फ्लेशन कम हुआ। इनका फॉरेन पॉलिसी जो एजेंडा था वो ट्रेड लिबरलाइज करने की तरफ था, Pakistan के पड़ोसियों के साथ व्यापार बढ़ाया जाए। भारत के साथ भी इन्होंने बातचीत करने की कोशिश करी लेकिन वो सफल नहीं हो पाया due to attacks, many attacks that happened, लेकिन हाँ कोशिश ज़रूर करी गई थी। और इस सरकार ने, नवाज शरीफ गवर्नमेंट ने तहरीक तालिबान Pakistan के साथ भी पीस सेटलमेंट करने की कोशिश करी। याद रखना ये टीटीपी Pakistan में चलता है और ये अफगान तालिबान से बिल्कुल अलग है। तो they are also running an Islamist insurgency mostly northern Pakistan के एरियाज में, लेकिन ये Pakistan वाला तालिबान नहीं है, ये अफगानिस्तान वाले तालिबान से अलग है। सबसे बड़ा जो डेवलपमेंट था इस टर्म का नवाज शरीफ के, वो ये था बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव की तरह तहत चाइना Pakistan इकोनॉमिक कॉरिडोर का पैसा Pakistan में आना। ये एक बहुत बड़ी डील थी Pakistan के लिए, Pakistan की इकोनॉमी के लिए। और प्रॉब्लम ये हो गई कि Pakistan का डेट बढ़ता जा रहा है, Pakistan का डेट इन प्रोजेक्ट्स के कारण बढ़ गया। ये एक क्रिटिसिज्म जरूर हुआ था। नवाज शरीफ की जो फॉरेन आउटरीच थी उसके कारण मिलिट्री के साथ उनका काफ़ी टकराव हुआ। मिलिट्री कहती थी कि जो इंपॉर्टेंट निर्णय है वो हम पे छोड़ो, भारत के साथ बातचीत हम पे छोड़ो, इंटरनेशनली क्या करना है वो हम पर छोड़ो, तुम क्यों फैसले ले रहे हो। 2014 में इनकी सरकार के खिलाफ प्रोटेस्ट होते हैं, मिलिट्री जनरल्स प्रेशर करते हैं शरीफ को कि जितने भी डिफेंस और फॉरेन पॉलिसी के मैटर्स हैं उनको आर्मी पर छोड़ दिया जाए। 2015 में पनामा पेपर लीक में शरीफ, नवाज शरीफ और उनके तीन बच्चों का नाम आता है कि इनकी बहुत सारी ऑफशोर कंपनियां हैं और करप्शन प्रोब इनके खिलाफ चालू होता है। 2017 में Pakistan का सुप्रीम कोर्ट नवाज शरीफ को फिर से डिस्क्वालीफाई कर देता है पब्लिक ऑफिस होल्ड करने से। दो बार इनको सुप्रीम कोर्ट डिस्क्वालीफाई कर चुका है और अब इनको इस्तीफा देना पड़ता है। इन्हीं की पार्टी के शाहिद खकान अब्बासी बनते हैं प्राइम मिनिस्टर और नवाज शरीफ और उनके परिवार चले जाते हैं एग्जाइल में, यानी Pakistan छोड़ के चले जाते हैं। Pakistan में नेताओं को जेल नहीं होती, they just go into exile. 2018 में चुनाव से जस्ट पहले नवाज शरीफ एक्स प्राइम मिनिस्टर और उनकी डॉटर मरियम नवाज शरीफ को कन्विक्ट किया जाता है। Pakistan की अदालत कहती है कि इन दोनों पर जो भ्रष्टाचार के आरोप लगे हैं वो बिल्कुल सही है। नवाज शरीफ लाहौर रिटर्न होते हैं कि नहीं मैं अपने देश आकर जो भी चार्जेस हैं उनको फेस करूंगा। लाहौर आते ही इनको अरेस्ट कर लिया जाता है और जो चुनाव होते हैं 2018 अगस्त में, उसमें इमरान खान कप्तान की पार्टी तहरीक इंसाफ चुनाव जीत जाती है। तो इमरान खान Pakistan की क्रिकेट टीम के कैप्टन हुआ करते थे किसी समय में, वर्ल्ड कप जिताया था इन्होंने Pakistan को, और 96 से ये पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व हैं। लेकिन 22 साल तक चुनाव लड़ने के बाद फाइनली ये प्राइम मिनिस्टर बने। हालांकि इनकी पार्टी लोकल प्रोविंशियल इलेक्शंस जीत गई थी 2011 में भी, 2008 में, 2000 और उसके बाद पावर में भी थी, लेकिन नेशनल लेवल पर इनकी पार्टी 2018 में जाकर पावर में आ पाई, वो भी कोएलिशन गवर्नमेंट है। इमरान खान प्राइम मिनिस्टर बनते ही Pakistan के सामने डेट क्राइसिस था और ये क्राइसिस और ज़्यादा बढ़ गया क्योंकि यूनाइटेड स्टेट्स ने अपने 300 मिलियन डॉलर की जो प्रॉमिस्ड मिलिट्री एड थी, जो पैसा वो देने देते हैं, उसको रोक दिया गया, ये कहकर कि Pakistan आतंकवाद से लड़ने के लिए बहुत अच्छा काम नहीं कर रहा है। दिसंबर 2018 और जनवरी 2019 में चाइना, सऊदी अरेबिया और यूएई से पैसा मांगकर Pakistan का काम चला। फॉरेन एड और इन्वेस्टमेंट यहाँ से लिया गया क्योंकि यूएस ने पैसा नहीं दिया था। फरवरी 2019 में पुलवामा अटैक होता है भारत में और इसके बाद से पहली बार 50 सालों में इंडियन एयरफोर्स Pakistan की धरती पर हमला करती है। Pakistan पर बालाकोट नाम की जगह पर एयर स्ट्राइक करी गई इंडियन एयरफोर्स के द्वारा और वहां पर कई आतंकवादी मारे गए। और ये 1971 वॉर के बाद पहली बार ऐसा हुआ था कि Indian fighter planes bombed an area inside the territory of Pakistan. Imran Khan ने दुनिया को दिखाने के लिए एक क्रैकडाउन शुरू किया मिलिटेंट्स पर, कई सारे ऑर्थोडॉक्स रिलीजियस स्कूल्स भी बंद किए, लेकिन भारत इससे ज़्यादा इंप्रेस नहीं हो पाया और अभी भी एफएटीएफ की जो लिस्ट है उसमें Pakistan का इशू चलता रहता है। 2019 में एक और डेवलपमेंट हुआ Pakistan में, काफ़ी इंपॉर्टेंट, वो ये कि general Pervez Musharraf ex president को मौत की सज़ा दे दी गई क्योंकि इन्होंने 2007 में जो इमरजेंसी इंपोज करी थी वो गलत पाई गई अदालत के द्वारा। अब इनको फांसी की सज़ा होगी या नहीं होगी या आने वाला वक्त ही बताएगा, अभी तक तो नहीं हुई है। Pakistan में कोविड काफ़ी फैला था और कोविड फाइनेंशियल स्टिमुलस पैकेज भी दिया गया। हालांकि Pakistan ने काफ़ी जल्दी कोविड पर काबू पा लिया था, लेकिन ऐसा कहा जाता है कि वहाँ पर इनफ टेस्ट नहीं हो रहे हैं, इसीलिए नंबर्स थोड़े लो थे। इसी के साथ ये लेक्चर समाप्त होता है। I hope you enjoyed it. Thank you very much. Have a great day.